हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। कैसे हैं दोस्तों आप लोग, क्या हाल चाल है? मैं रंजीत तिवारी Bihar Adda247 के प्लेटफॉर्म से आप सभी का स्वागत करता हूं। और हम लोग यहां पर लाइव हो चुके हैं पढ़ने के लिए फिजिक्स, जो कि हमारे शिक्षक भर्ती 6 टू 8 9 टेंथ जो भी वैकेंसी आई हुई है, जिसमें साइंस के शिक्षक अगर बनना चाहते हैं आप तो उसमें बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो हम चर्चा करते हैं आपके साथ कुछ फिजिक्स की बातें पे, और साथ में हमारे साथ Shalini Ma'am भी पढ़ाती है जो कि बायोलॉजी और केमिस्ट्री पे बातें करती है। तो एक ही स्ट्रीम पे आपको तीनों सब्जेक्ट एक साथ 2 घंटे में मिलते हैं। तो चलिए आप सभी का स्वागत है। जल्दी जल्दी स्वाति कुमारी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग, क्या हालचाल है? जल्दी से सभी लोग जुड़ जाइए, हम लोग यहाँ पर चालू करेंगे कुछ बातें फिजिक्स की। हाँ जी, कैसे हैं आप लोग सभी? एक बार सभी लोग मैसेज कर दीजिए, एक बार सभी लोग फटाफट मैसेज कर दीजिए फिजिक्स से कुछ जुड़ी हुई तमाम बातें। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, आज हम लोग करने वाले हैं मैटर एंड इट्स कैरेक्टरिस्टिक, है ना। मैटर क्या होता है? पदार्थ और इसके गुण जो होते हैं ना, पदार्थ और इसके गुण, इससे संबंधित सवाल जो आते हैं। अगर आपसे पूछा जाए विस्कोसिटी क्या होता है, स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेन क्या होता है, इलास्टिसिटी क्या होता है, यंग मॉडुलस क्या होता है, तो ये सारे चीज़ हम लोग आज करने वाले हैं, ये सारे चीज़। तो सभी लोग एक बार मैसेज करके मुझे ये बता दीजिए कि मेरा वीडियो, मेरा ऑडियो दोनों क्लियर है या नहीं, ये बता दीजिए, फिर हम लोग यहाँ से आगे चलते हैं, ठीक है। तो चलिए, तो ये अड्डा 24/7 का ऐप है, यहाँ से आप देख सकते हैं, क्या देख सकते हैं सारी चीज़ें, जैसे ऐप के फीचर्स क्या क्या है, ऐप के फीचर्स, ऐप के फीचर्स में आप देख सकते हैं यहाँ पे आप प्रीमियम स्टडी मटेरियल यहाँ पे मिलेगा आपको, current affairs, job alerts, daily basis पे quiz, subject wise quiz, magazines, power capsules, notes, articles, videos, ये सारे चीज़ आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा, है ना। वेलकम है सभी लोगों का, स्वाति, मनीषा, सभी लोगों का। एक बार ग्रुप में अपने लाइक और शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं। तो अब जो है पहले सवाल, कुछ सवाल जो है कल के भी हैं, हो सकते हैं अगर आप दोनों बैच ज्वाइन किए हुए हैं 6 टू 8 और आ, मतलब कि अभी 11 से 12 और 2 से 3 दोनों बैच ज्वाइन किए, तो कुछ क्वेश्चन आपको रिपीटेशन में मिलेगा जरूर, लेकिन उससे आपका फायदा ही होगा। मैटर एंड इट्स कैरेक्टर्स, क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग इसमें, क्या पढ़ने वाले हैं। तो चलिए पहला सवाल क्या होता है, देखिए एक सवाल है, अगर कल आपने बनाया है, कल आपने पढ़ा है, तो आज आपसे इजीली हो जाना चाहिए, ये यही दर्शाएगा कि आपकी प्रैक्टिस ठीक हो गई है। The lift of an aeroplane is based on, एक हवाई जहाज की लिफ्ट किस पर आधारित है? लिफ्ट का मतलब ऊपर उठना, हवाई जहाज जो ऊपर उठता है यह किस सिद्धांत पे आधारित होगा, है ना। टॉरिसेली प्रमेय, बर्नौली सिद्धांत, गुरुत्वाकर्षण का नियम, कुलम्ब का नियम किस पे डिपेंड करेगा, जल्दी बताओ। चलिए सभी कुछ क्लियर है, बहुत बढ़िया है ना, सभी कुछ क्लियर है, बहुत अच्छा। ये किस चीज पे डिपेंड करेगा, ये सारे आए हुए सवाल है, काफी महत्वपूर्ण सवाल है। ये सवाल की महत्व जो है इंपॉर्टेंस है, आप कुछ क्वेश्चन बैंक अगर देख लीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा, क्वेश्चन बैंक देखने से समझ में आ जाएगा। बताइए क्या हो जाएगा। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि भैया कोई भी फ्लूइड में, फ्लूइड में कौन कौन आ जाता है, फ्लूइड में आपका वाटर भी आ जाता है फ्लूइड में, और एयर भी आ जाता है फ्लूइड में, ठीक है ना। तो इसमें क्या होता है, बर्नौलीज थ्योरम काम करता है कोई भी चीज ऊपर, जैसे कि है ना, आप वाटर भी अगर जाता है तो उस पर भी बर्नौली थ्योरम काम करता है और एयर में भी बर्नौली थ्योरम काम करता है। और एक टर्म और आता है विस्कोसिटी, है ना, विस्कोसिटी, लेकिन यहाँ पे उसकी जरूरत नहीं है, वहां पे उसकी जरूरत नहीं है, वाटर का लिक्विड की मैं बता रहा हूं। लेकिन यहाँ पे बर्नौली थ्योरम में क्या बताता है, बर्नौली थ्योरम में कि भैया कोई भी, कोई भी जैसे पक्षी ऊपर उड़ रहा है, ठीक है, या अगर एरोप्लेन ऊपर उड़ रहा है, तो एरोप्लेन ऊपर उड़ रहा है तो उसमें कितने तरह का, चार तरह का फोर्स लगते हैं। एक फोर्स जो है उसको पीछे की ओर खींचता है, एक आगे की ओर, एक अपलिफ्ट करवाता है, और जो है एमजी जो नीचे की ओर खींचता है वो भी। तो इसे ऊपर उड़ने में सहायता करता हूँ बर्नौलीज थ्योरम, ठीक है ना। बर्नौलीज थ्योरम कल हम लोगों ने बताया था। एक और बताया था टॉर्सेलिज थ्योरम क्या है भैया, ये टॉर्सेलिज थ्योरम भी लिक्विड की एक क्वालिटी के बारे में बता रहा था कि अगर जो है किसी टब में, अगर मान लेते हैं यहाँ पे पानी भरा हुआ है, ठीक है, और अगर यहाँ पे एक होल है, यहाँ पे भी एक होल है और यहाँ पे भी एक होल है, तो आप देखिएगा कि जो सबसे नीचे वाला होल है जिस पे हाइट, पानी की हाइट सबसे ज़्यादा होगी, वो ज़्यादा दूर तक वो फेंकेगा, ठीक है ना। उसके बाद जो है ये उससे नीचे वाला ये वाला, फिर सबसे जो है सबसे ऊपर जो है जो है ये, क्यों ऐसा, तो ये डिपेंड करेगा कितना हाइट है इसका, कितना हाइट है, ठीक है ना। तो इसका जो है वेलोसिटी जो होगा, velocity equal to under root two G H, ये फॉर्मूला पे डिपेंड करेगा। तो कितनी वेलोसिटी होगा, तो हाइट कांस्टेंट, जी तो कांस्टेंट होता है, तो हाइट जितना वेरिएबल रहेगा, जितना ऊंचा रहेगा वो, तो ये टॉर्सेलिस थ्योरम बताता है। Bernoulli theorem, Bernoulli theorem liquid का वही बताता है कि किस तरह से वो मूव, किस तरह का फोर्स काम करता है, किस तरह का प्रेशर सारे पॉइंट पे कैसे इक्वल इक्वल होता है, वो सारी भी बात करता है। तीसरा बात है लॉ ऑफ ग्रेविटेशन की जो बात किए थे, तो लॉ ऑफ ग्रेविटेशन में क्या बात की है दोस्त, कि दो ऑब्जेक्ट होगा ए और बी, दो ऑब्जेक्ट होगा, एम वन इसका द्रव्यमान होगा, एम टू इसका द्रव्यमान होगा। तो न्यूटन साहब ने यह बताया कि दोनों के बीच जो फोर्स लगने वाला है वो फोर्स लगे G M one into M two by R square, ठीक है ना। मतलब क्या है कि एम वन और एम टू के प्रोडक्ट का ये क्या होगा, प्रोपोर्शनल होगा, और उसके बीच के डिस्टेंस की दूरी का होगा एंटी प्रोपोर्शनल होगा। यही होगा ना, यही होगा, है ना। अच्छा नहीं, ये चार दिन से ये क्वेश्चन नहीं है अभी रुक, ये क्वेश्चन जो है जिस टाइम में आप पढ़े हैं वो दूसरे टाइम में है, हम ये बताने वाले थे इसी समय। अच्छा चलो हम लोग इसको आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। तो ये सारी बातें हो गई, चार दिन से इसी का बात इसीलिए बोल रहा हूँ मैं कि आप लोगों को कितना क्लियर। चलिए हम लोग बढ़ाते हैं, हम सोचे थे कि इसको चालू करेंगे थोड़ा सा। हम्म, अगला सवाल ले लीजिए। चलिए अगला सवाल क्या है, चलो ठीक बोले, चलो कोई बात नहीं। क्या है, एक जब एक शरीर एक तरल में डूबा जाता है तो उसमें लगने वाला बल क्या होगा, बताओ। अभी ये क्वेश्चन जो है नहीं हुआ था, आप बताओ। ये क्वेश्चन भी शायद, अच्छा ये चार नंबर क्वेश्चन है, एक मिनट एक मिनट, चार नंबर नहीं। Thank you ध्यान दिलाने के लिए कि हो गया था, इस टाइम में भी हो गया था, मुझे नहीं पता था, मुझे, मुझे लगा था कि मैं जो दो से तीन में कराया हूँ। ठीक है, अभी ये क्वेश्चन जल्दी से बताओ, बताया करो यार इस तरह से, जब उस तरह से बताया करो, ठीक है। वो क्वेश्चन क्या होता है, रिपीट हो जाता है, कभी-कभी आ जाता है। क्वेश्चन क्या है, साबुन कपड़ों के बेहतर सफाई में मदद करता है, कैसे मदद करता है ये बताओ। साबुन जो है वो कपड़ों की सफाई में बेहतर मदद करता है, ये क्यों, कैसे होता है इससे? It gives a strength to the solution, it absorb the dirt, it reduce the surface tension of solution, है ना, soap act like a catalyst. क्या होना चाहिए जल्दी बताओ। दूसरी पीपीटी ओपन कीजिए। क्यों ये पीपीटी में क्या दिक्कत है? क्वेश्चन अगला है कि नहीं है? कल हम लोग पंद्रह क्वेश्चन तक किए थे। तो यहां पर क्या बोला जा रहा है कि साबुन या सर्फ का यूज जो करते हैं ना, सर्फ या साबुन का यूज जो करते हैं वो कैसे यूज करते हैं, वो क्या करता है, वो घोल के द्वारा जो है ना, वो घोल के द्वारा जो कपड़े आप डालते हैं उसमें भिगोए जाते हैं, तो कपड़े पे जो है जो उसका सरफेस टेंशन होता है उसको ब्रेक कर देता है। वो सरफेस टेंशन जब ब्रेक हो जाता है तो वो घुल के जो है ना, ये पानी के साथ उसका डर्ट जो होता है घुल जाता है। तो क्या करता है, सतह तनाव को क्या करता है, कम करता है, रिड्यूस द सरफेस टेंशन। ठीक है, अगला सवाल ले लीजिए। अगला सवाल बताओ, ये हुआ है क्या, दबाव मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है बताओ। दबाव मापने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट का उपयोग किया जाता है? बीरू सिंह जी आप डी क्यों आंसर दिए मुझे ये बताओ, इसका है ना, क्या आंसर दे रहे हैं बताओ, है ना। डी आंसर क्यों दिए, सोप लाइक एन कैटालिस्ट, ये गलत जवाब हो गया आपका, ऐसा नहीं बताइए। और उसी में बोलते हैं सर रिपीट हो रहा क्वेश्चन, रिपीटेड क्वेश्चन गलत कर रहे हैं आप। The instrument use to measure pressure, कौन सा इंस्ट्रूमेंट जो है प्रेशर मापने के काम आता है? Hygrometer, thermometer, aneroid, aneroid, barometer, anemometer. जल्दी बताएंगे।
जल्दी से बताएंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है ये, समझ रहे हैं ना। ये क्वेश्चन देखिए, मैं थोड़ा सा क्वेश्चन एक मैं कुछ देख रहा था, कुछ बच्चे बोल भी रहे थे, ये क्वेश्चन ऐसा लाया जा सकता है जिसमें आप हंसते हंसते आंसर दे दें, लेकिन हंसते हंसते आंसर दे देंगे और फिर उसके बाद जो है लेवल नहीं पहुंचेगा तो फिर फायदा नहीं है ना। शिक्षक भर्ती में लेवल पूछेगा, समझ रहे हैं। हम्म, बैरोमीटर बिल्कुल सही है, बैरोमीटर है ना, बैरोमीटर, ठीक है। कैसे मापा जाता है, कैसे मापा जाता है भैया, है ना। बैरोमीटर यानी कि बार, बैरोमीटर जो होता है उसमें क्या होता है, एक बार इक्वल टू क्या होता है, वन लाख पाँच, वन लाख पास्कल। बैरोमीटर और पास्कल में क्या संबंध है, पास्कल जो है बैरोमीटर से बहुत छोटा है, है ना, या टेन टू पावर फाइव बोल सकते हैं, है ना, पास्कल बोल सकते हैं। और पास्कल इक्वल टू क्या हो सकता है, कोई भी चीज़ का प्रेशर क्या होता है, force per unit area. Force per unit area का मतलब क्या हो जाएगा, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। पास्कल को इससे डिनोट कर सकते हैं, ऐसा यूनिट पास्कल भी जो बोल रहे हैं इसको डिनोट इससे कर सकते हैं। और एक बार में एक लाख पास्कल होता है, ये भी आप लोगों को पता है, समझ रहे हैं। क्या बात है। आंखों में, आंखों में मंजिलें थी, गिरे और संभलते रहे, आंधियों में क्या दम था, चिराग हवा में भी जलते रहे। क्या बात है, जबरदस्त है, बहुत सुंदर सबीर, बेहतरीन। चलो तो ये जो है तो इस समझ लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं हाइग्रोमीटर क्या है भैया। तो हवा में, हवा में यानी सापेक्षिक या रिलेटिव जो है ना ह्यूमिडिटी हवा में क्या बताता है ये, ड्रॉपलेट्स यानी जल, जल की मात्रा, जल की मात्रा, जलवाष्प की मात्रा समझ लीजिएगा, या क्या कह सकते हैं, हाँ जलवाष्प की मात्रा, जल की मात्रा, ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी यही मेजरमेंट करता है। थर्मामीटर क्या करता है यूज, टेम्परेचर मेजर का काम करता है, टेम्परेचर है ना थर्मोमीटर। और एक और यूज होगा वर्ड पायरोमीटर, पायरोमीटर सुने, पायरोमीटर क्या होता है, पायरोमीटर बता दो क्या होता है पायरोमीटर। एक बार में एक लाख पास्कल होता है, हाँ बिल्कुल ठीक है। अब बताओ कि एक पायरोमीटर में, पायरोमीटर क्या होता है, यह भी हाई टेम्परेचर मेजर करने का काम करता है। हाई टेम्परेचर क्या है, मेजरमेंट करने का काम करता है। कभी भी देखिएगा, कभी लोहा इंडस्ट्री में अगर आपको देखिएगा वीडियो में भी, तो लोहे, गरम गरम लोहे को ना गन जैसा से रे, रेडिएशन से जो है उसका जो है उसके कलर से, कलर इफेक्ट से पता चल जाता है कि इसका टेम्परेचर कितना है। अब एक चीज़ देखिएगा, कोविड के बाद जब भी डॉक्टर के पास आप गए होंगे, डॉक्टर हाथ पकड़ के आपका बुखार नहीं चेक किया होगा, वो क्या किया होगा, गन से यहाँ पे जो है ना ऐसे गोली मारने जैसा रे से मारता है और उससे क्या होता है पता चल जाता है कि भैया ये कितना इसका क्या है टेम्परेचर है। ठीक है, चलिए अगले सवाल। उसके बाद एनीमोमीटर क्या है, एनीमोमीटर आप लोगों को पता है कि नहीं पता, बताओ। वायु का वेग मापने वाला यंत्र है, वायु का वेग यानी वेलोसिटी ऑफ वेलोसिटी ऑफ एयर, ये मापा जाता है एनीमोमीटर से। क्लियर है यहाँ पे एक तो बताइए, आगे बढ़ते हैं जल्दी। अगला ये क्वेश्चन पढ़िए जल्दी से बताइए। पायरोमीटर उच्च तापमान के लिए बिल्कुल हाँ, लो उस तरह का और भी बनाए गए हैं। लो हमारे माथे का ज़्यादा टेम्परेचर थोड़े होता है, लेकिन पायरोमीटर उसके लिए छोटा वाला गन जैसा बनाया गया था। हाँ, मान लीजिए हमारे पास एक लोहे की कील और समान द्रव्यमान के लोहे की गेंद है। पानी में डूबने पर लोहे की गेंद तैर सकती है, लेकिन कील हमेशा डूब जाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि suppose we have a iron nail, iron nail का मतलब कील समझ लीजिएगा, ठीक है, and iron ball of same mass, when submerged in water the iron ball may float but the nail was always sink. This is because of, जल्दी बताइए क्या होगा, क्या हो सकता है आंसर, क्या लग रहा है? क्वेश्चन समझ में आ रहा है कि नहीं? अगर क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा तो बताना मुझे। यह पूछ रहा है एक लोहे का जो है ना कील है, इस तरह का कील है, मान लेते हैं कील है, और इतना ही वजन का, इतना ही वजन का मतलब इतना ही द्रव्यमान का एक गोल है, बॉल है, दोनों को पानी में छोड़ा जाता है तो किल जल्दी डूब जाता है, बॉल नहीं डूबता है। इसके पीछे क्या कारण है? ऑप्शन पूछा है, बताया है कि केंद्र गेंद पर उत्प्लावन बल उनके आकार के कारण किल के तुलना में बड़ा होता है, पहला ऑप्शन यह है। दूसरा, गेंद पर चिपचिपा बल यानी कि विस्कोसिटी, चिपचिपा बल यहाँ पे विस्कोसिटी बोला जा रहा है, विस्कस फोर्स है ना, विस्कस का फोर्स मतलब विस्कोसिटी को ऐसा ट्रांसलेट कर लिया है। उसके बाद viscous force on the nail is higher, है ना, नेल पे, कांटी पे जो है विस्कस फोर्स ज्यादा है। फिर gravitational force after the ball different from the nail, nail से डिफरेंट होगा। क्या बताया जा रहा है यहाँ पर, क्या होना चाहिए बताइए। अठारह के, अठारह का ये बिल्कुल देखिए होता क्या, सारा कुछ अपनी जगह है, यही है टब। यहां पर जब बॉल को पानी में ऐसे रखा जाएगा और एक कील को रखा जाएगा, ऐसे करके कील को रखा जाएगा, ठीक है, तो बॉल और कील में क्या होगा, जो अपथ्रस्ट फोर्स होगा ना, तो अपथ्रस्ट फोर्स कील पे केवल इसी पॉइंट पे लगेगा, और लेकिन बॉल में अपथ्रस्ट फोर्स जो है ना इतना लगेगा, है ना। तो अपथ्रस्ट फोर्स चूंकि मास दोनों का बराबर है, मास दोनों का बराबर है तो एम जी तो बराबर ही लगेगा, लेकिन अपथ्रस्ट फोर्स जो है एम में ज्यादा लगेगा। उत्प्लावन बल बोल सकते हैं, उत्प्लावन बल, बायोन्सी जो बोल सकते हैं, उत्प्लावन बल जो विरोध करेगा, किसका विरोध करेगा, तो एम जी का विरोध करेगा, यानी उसका वेट का विरोध करेगा, जो फिर जो उसको तह तक ले जाने के लिए जिम्मेवार होगा उसको रोकेगा। तो इसके वजह से ये तैर सकता है, ये डूब सकता है। समझ में आता आ ही गया होगा, कोई दिक्कत। तो इस हिसाब से A is the right answer, जिसका जिसका ए है बिल्कुल सही जवाब है आप लोगों का। अगला सवाल ले लीजिए, क्या है, हाँ, जब गहरे समुद्र की मछलियों को समुद्र की सतह पर लाया जाता है तो उसके शरीर फट जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उसके शरीर में रक्त बहुत कम बहता है। उच्च गति से, उच्च उच्च दाब से, कम गति से, निम्न दाब से।
बताइए क्या होने लग जाता है। एक बात आप लोगों को ये पता होगा शायद कि समुद्र में भी ना, जैसे कि आप मत सोचिएगा कि जंगल में एरिया होता है, शहर में एरिया होता है, गांव में, समुद्र में भी एरिया होता है। समुद्र में भी एरिया होता है कि हर एक जीव के लिए एक लेयर बना हुआ है, उस लेयर के ऊपर नीचे कभी कभी झटका से आ जाए आ जाए, लेकिन जैसे वेल सब बाहर आता है ऐसे करके फिर घुस जाता है अपनी जगह पे। तो हर एक लेयर में रहने वाले जीवों का जो है ना एरिया बटा हुआ, बटा हुआ मतलब वो एडेप्ट कर चुके हैं। कुछ जो है ग्रासलैंड पे, जैसे समुद्री घास वगैरह जो होते हैं, जो वहाँ पे जीते हैं, कुछ मिडिल में, कुछ अपर मिडिल, मिडिल मिडिल में और कुछ अपर मिडिल में। तो इस तरह से सभी का बटा हुआ एरिया है और उसी हिसाब से वो हैबिचुएट भी हो जाते हैं। ठीक है, हाँ क्या होगा तो आंसर बताओ। जब देखिए मछली जो बोला जाए कि गहरे समुद्र का जो मछली होगा ना, जब समुद्र के सतह पर लाया जाएगा गहरे समुद्र का मछली, तो क्या हो जाएगा उसके साथ प्रॉब्लम क्या हो जाएगा, उसके साथ प्रॉब्लम तो यही हो जाएगा मेरे दोस्त कि पहला प्रॉब्लम होगा कि वो जो है जब बहुत गहरे समुद्र में रह रहा है तो उसके चारों, उसके चारों तरफ से उसके शरीर पे बहुत पानी का प्रेशर बन रहा है, बहुत पानी का प्रेशर बन रहा है। तो उस हिसाब से उसका रक्त का आंतरिक दबाव और बाह्य दबाव जो होता है लगभग लगभग मैच कर जाता है, मतलब वो आदत हो जाता है, है ना, उस तरह से अडेप्ट कर लेता है। लेकिन जैसे जैसे पानी के ऊपर लाएंगे, पानी के जैसे जैसे ऊपर लाएंगे दबाव कम होते जाएगा, और दबाव जब कम होता जाएगा तो बाहर का दबाव तो कम हो गया, तो बाहर का दबाव कम हो गया, आंतरिक दबाव जो चल रहा है उसका वो दबाव बढ़ जाएगा, इसके बाहर के दबाव के तुलना में बढ़ जाएगा। तो क्या होता, ब्लड वेसल्स वगैरह जो भी होगा शरीर में बहुत सारी दिक्कतें होगी, मतलब ब्लीडिंग हो जाएगा, फट जाएगा, मर जाती है मछली। जो पानी से बाहर निकालने से जो मर जाती है ना, सांस की कमी से ही नहीं मरती है, हवा की कमी से तो मरती है। हम लोग तो समझ रहे हैं कि जी मछली जल की रानी है, मछली जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी। भैया क्या है मर जाएगी? तो ऑक्सीजन के अलावा जो उसको चाहिए उसके अलावा और क्या चाहिए, वो जो प्रेशर, जिस प्रेशर में रहने का एडेप्टेशन है, ब्लड ओपन हो जाता है एक तरह से, है ना। तो यहां पर क्या हो जाएगा, निम्न दाब नहीं होगा, उच्च दाब, क्योंकि उसके शरीर में रक्त क्या हो जाता है, उच्च दाब। उसके शरीर का पूछ रहा है, उसके शरीर में रक्त क्या हो जाएगा, उच्च गति से, उच्च दाब से, कम गति से, कम दाब से। तो यह उच्च दाब कहाँ है, हाँ उच्च दाब से बहने लग जाती है। मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई मुझे ये बता दीजिए। मेरी बात समझ में अगर आ गई है तो एक बार लाइक कर दो दोस्त, एक बार शेयर कर दो अपने दोस्तों तक। साइंस की बीच फिजिक्स की कक्षा हो रही है, आप लोगों की थोड़ी सी कोऑपरेशन की ज़रूरत पड़ती है, आप लोग इस बात को समझते होंगे, है ना, तभी हम आपको ज़्यादा अच्छा और ज़्यादा अच्छा कंटेंट ला के दे पाएंगे, ज़्यादा अच्छा बता पाएंगे, बहुत ज़्यादा मेहनत कर पाएंगे, जब आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत होती है। तो चलिए आगे बढ़े। अगला सवाल क्या है, अगला सवाल क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा उस कांच के बर्तन की दीवारों को गीला नहीं करेगा जिसमें इसमें रखा जाता है? क्या नहीं करेगा, जल्दी बताओ।
परसों कम गति बताए थे, क्या कम गति बताए थे? प्रेशर की बात कर रहे हैं, गति की तो बात ही नहीं कर रहे हम। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा उस कांच के बर्तन की दीवारों को गीला नहीं करता है? मतलब क्या है, कांच की दीवारों को कौन गीला नहीं करेगा? मान लेते हैं एक बीकर है, इसमें जो है ना पानी रखा गया है, ठीक है, एक बीकर जो है उसमें जो है पारा रखा गया, तो देखिए अब पानी जो है इस तरह से रहता है, पानी इस तरह से रहता है और पारा इस तरह से रहता है। क्यों ऐसा होता है, क्यों होता है भैया? तो पारा इस तरह से रहता है और जैसे इस पानी को गिराएंगे तो ये क्या होता है, ये पानी फिर भी भीगा हुआ आपको ग्लास दिखेगा, लेकिन ये पारा गिरा देने के बाद ये भीगा हुआ नहीं दिखेगा। एच जी गिरा देने के बाद नहीं दिखेगा और वाटर गिरा देने के बाद दिखेगा। ऐसा ही होगा। ऐसा इसलिए होता है, क्यों होता है ऐसा कि भैया वाटर और मॉलिक्यूल के बीच जो होता है ना, वाटर मॉलिक्यूल के बीच कोहेसिव फोर्स जो होता है, कोहेसिव फोर्स और एडहेसिव फोर्स पढ़े होंगे ना, कोहेसिव फोर्स पारा के तुलना में कम होता है, इसके तुलना में क्या होता है, कम होता है, है ना, इसमें ज्यादा होता है, इसमें जो है ज्यादा होता है कोहेसिव फोर्स। एडहेसिव फोर्स जो होता है वाटर का, इसके तुलना में ज्यादा होता है, इसीलिए ये क्या है, दूसरे पार्टिकल, कोहेसिव फोर्स और एडहेसिव फोर्स क्या होता है, ये दो तरह के फोर्स जो बता रहा हूं मैं, जो नाम ले रहा हूं, एक कोहेसिव फोर्स और एक एडहेसिव फोर्स। क्या होता है, एक तो आप ऐसा समझ लीजिए कि जब मान लेते हैं एक जग में पानी है, तो ये पानी और पानी के बीच जो पानी और पानी के मॉलिक्यूल एक दूसरे को जो बांधे रखता है ना, एक दूसरे को बांधने के लिए जो फोर्स बॉन्डिंग चाहिए वो है कोहेसिव फोर्स। कौन सा फोर्स? Cohesive force. और ये पानी और ये पानी और ग्लास के बीच जो बॉन्डिंग होगा, तो दो अलग अलग पार्टिकल हो गया, पानी एक ही पार्टिकल हो गया तो कोहेसिव, और ग्लास और पानी के बीच होगा वो एडहेसिव होगा। क्या होगा वो? एडहेसिव फोर्स होगा। ठीक है, तो ऐसे कंडीशन में देखिएगा पारा का ग्लास के साथ एडहेसिव फोर्स जो होता है वो कम होता है, लेकिन पा-, पारा का अपने खुद पारा के साथ कोहेसिव फोर्स ज्यादा होता है, इसलिए सारा पारा लुढ़क कर बाहर आ जाता है, इसमें चिपक कर, ग्लास में चिपक कर नहीं रहता है। जोहार जी जोहार, समझे यहाँ कि नहीं? प्रिंस राज जी मैं अच्छा समझाता हूँ, thank you. मैं समझाता हूँ अच्छा क्योंकि आप समझने के लिए तत्पर रहते हैं, आप समझने के लिए पेशेंस रखते हैं, आप समझना चाहते हैं तो मैं अच्छा समझा पाता हूँ। आप अच्छा नहीं समझना चाहेंगे तो मैं क्या कर लूँगा। आज जब एक, एक टीचर अच्छा तभी पढ़ा सकता है जब, जब स्टूडेंट इंटरेस्ट के साथ, मेहनत के साथ उसका साथ दे। ठीक है, मैं काजर पारा में दिया, क्या काजर पारा में दिया, क्या बोल रहा भाई? तो यहाँ पे मरकरी आंसर हो गया, C is the right answer, है ना, गैस द राइट आंसर। एक चीज मैं इस मामले में बहुत खुशकिस्मत हूं मैं कि मुझे मेरे शिक्षकों का भी बहुत अच्छा सहयोग मिला है और मुझे मेरे विद्यार्थियों का भी बड़ा अच्छा सहयोग मिला। जहाँ भी पढ़ाया, जब भी पढ़ाया हूँ, बहुत प्यार मिला है मुझे, भर भर के मिला है एकदम, समझ लीजिए कि, है ना। कई बार, अ, गलतियाँ भी हुई है तो उसको भी जो है ना सहयोगात्मक रूप से, अ, सुलझाया गया है, ये ना कि अति किया गया है, ठीक है। तो इस बात में मैं लकी हूँ, मैं पता नहीं, अ, ईश्वर मेरे ऊपर चाहे आप मेहरबान है। चलिए, बर्नौली थ्योरम का सिद्धांत निम्नलिखित में किस कानून पर आधारित है, बताओ, बताइए क्या है बर्नौली थ्योरम, किस बात पर आधारित है, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताइए बर्नौली थ्योरम। ठीक है, चलिए तोड़ तोड़ के पढ़ाना पड़ता है, नहीं तो समझेंगे कैसे सभी लोगों को। सभी अलग अलग बैकग्राउंड से, अलग अलग स्ट्रीम से। साइंस वाले तो बोलेंगे क्या बच्चा वाला समझा रहे हैं, आर्ट्स वाले कॉमर्स वाले के लिए पहाड़ लगता है। बर्नौली थ्योरम क्या, बर्नौली थ्योरम में क्या बताया गया? बर्नौली थ्योरम इसी के आधार पे जो है ना हेलीकॉप्टर और जहाज उड़ता भी है, ये सब बताया था। Conservation of mass, conservation of momentum, conservation of angular momentum, conservation of energy, है ना। कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी क्या पढ़े हैं, कंजर्वेशन ऑफ ऊर्जा संरक्षण का सिद्ध-, ऊर्जा, ऊर्जा का संरक्षण या ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत, इसके तहत आप लोग फिजिक्स में पढ़े हैं, क्या पढ़े हैं कि ऊर्जा ना ही डिस्ट्रॉय होता है ना ही क्रिएट होता है। ऊर्जा ना ही डिस्ट्रॉय होता है ना ही क्रिएट होता है, ऊर्जा एक रूप से दूसरे रूप में बदल जाता है। ऊर्जा क्या होता है, ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत क्या पढ़े हैं, एक रूप में दू-, एक रूप से दूसरे रूप में बदल जाता है। इसका स्पष्ट एग्जाम्पल देखिएगा, आप एक मोमबत्ती जलाइए, मोमबत्ती थोड़ी देर जलाने के बाद देखिएगा आधा एक घंटा दो घंटे बाद मोमबत्ती बोलिए जा सब मोमबत्ती जल गया, मोमबत्ती खत्म हो गया। तो मूर-, मोमबत्ती में मोम के रूप में और कॉटन के रूप में जो ऊर्जा संरक्षित थी, ऊर्जा मटेरियल संरक्षित थी, वो जला, उस कुछ आग बना, कुछ धुआं बना, कुछ लाइट बना, कुछ ऐश बना, तो इस तरह से वो क्या हो गया, कई चीजों में बदल गया, लेकिन नष्ट नहीं हुआ। ऊर्जा कभी नष्ट नहीं होता है। तो अब जब नष्ट नहीं होता है तो क्या हुआ सर, बिजली जलाते हैं, जलने दीजिए, बर्बाद होने दीजिए, नहीं, उस हमारे उपयोगिता के अनुसार वो बदल रहा है कि नहीं, इसी को वेस्टेज और नहीं वेस्टेज में अंतर करते हैं। कोई चीज़ वेस्टेज है या नहीं है, ये किस हिसाब से हम लोग देखते हैं कि हमारी उपयोगिता के अनुसार बदल रहा, कन्वर्ट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। पानी हम बदल रहे हैं, पानी का फवारा जा रहा है तो उसका उपयोग हो रहा है तो ठीक है, नहीं उपयोग हो रहा तो वेस्टेज ऑफ एनर्जी है वो, ठीक है। संरक्षण के सिद्धांत है ना ऊर्जा का, हाँ बिल्कुल सही है। तो इसमें क्या हो गया, बर्नौली थ्योरम लिक्विड के फ्लूइड के आधार पे बोलते हैं कि जैसे देखिएगा, एक पाइपलाइन से, एक पाइप से पानी छोड़ा जा रहा है, ठीक है ना, पाइप मान लीजिए इतना चौड़ा है, पाइप छोड़ा जा रहा, तो देखिए आगे जाके वो फैल जाता है, आगे जाके वो फैल जाता है, और जैसे हाथ से थोड़ा दबाते हैं तो और दूरी तक जाते हैं और फैल के जाता है। तो इसमें क्या बोला गया है, ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत, कि हर एक पॉइंट पे जहां तक पानी जा रहा है, हर एक पॉइंट पे जो है इसका जो है एनर्जी कंजर्व रहेगा, टोटल एनर्जी कंजर्व रहेगा। और टोटल एनर्जी में कौन-कौन एनर्जी आ जाएगा, एक होता है काइनेटिक एनर्जी उसके गति के कारण, दूसरा आपका पोटेंशियल एनर्जी ऑफ वाटर, तीसरा आप जो है ना प्रेशर एनर्जी, ठीक है ना, प्रेशर एनर्जी। ये जो यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, यहाँ पे भी वही होगा, यहाँ पे भी वही होगा, यहाँ पे भी वही होगा, यहाँ पे भी kinetic energy plus potential energy plus जो है ना प्रेशर। अब क्या कोई अंतर नहीं आएगा? बिल्कुल अंतर आएगा। यहां मान लेते हैं काइनेटिक एनर्जी प्रेशर की वजह से, और प्रेशर और काइनेटिक एनर्जी ज्यादा यहाँ पे मान लेते हैं, तो पोटेंशियल एनर्जी कम है। इधर पोटेंशियल एनर्जी कहीं पे कम होगा तो काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगा, बाकी दोनों कम होगा तो प्रेशर कम होगा, तो इस तरह से अंतर होता है। तो सभी जगह जो है ना क्या बोला जा सकता है, इक्वल रहेगा। यह कंजर्वेशन ऑफ है ना बर्नौली थ्योरम है प्रिंसिपल। अगला सवाल ले लीजिए, क्या है, एक स्थिर बल द्वारा किया गया कार्य कण विस्थापन समय ग्राफ क्या होगा। सवाल को पढ़िएगा तब बनेगा ये वाला, ध्यान से पढ़िएगा तभी बनेगा ये वाला, ये वाला ध्यान से पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है। जल्दी देखिए, एक स्थिर बल द्वारा एक the displacement time graph of particle acted upon the constant force, a straight line, a circle, a parabola, any curve depending upon the initial condition, है ना। पूछ क्या रहा है, स्थिर बल कार्य कण का विस्थापन, ठीक है। एक ग्राफ ले लीजिए, ठीक है, और जो है बल, अब इधर मान लेते हैं बल ले लीजिए, इधर विस्थापन ले लीजिए, मान लेते हैं विस्थापन ले लीजिए, ठीक है ना, और इधर ले लीजिए बल, ठीक है ना, स्थिर बल द्वारा का, कार्य किए गए कण का विस्थापन ग्राफ क्या होगा। मान लीजिए बल जैसे जैसे बढ़ता है, है ना, बल जैसे जैसे बढ़ता है, मान लेते विस्थापन बढ़ेगा कि घटेगा, है ना, विस्थापन बढ़ेगा कि घटेगा, दो तरह से बन सकता है, एक ऐसे भी बन सकता है, एक तरह से ऐसे भी बन सकता है, ठीक है। मान लेते हैं कि टाइम के साथ, मान लेते हैं एक ये है, इधर टाइम ले लीजिए और इधर डिस्प्लेसमेंट ले लीजिए, टाइम डिस्प्लेसमेंट ग्राफ से भी बनेगा। यहाँ पर कैसे बनेगा, जैसे जैसे बल बढ़ाते हैं, बल लगाते हैं, स्थिर बल लगातार लगे रहता है, तो वो क्या हो रहा है, टाइम के साथ उसका एक्सेलरेशन बढ़ते रहता है, वेलोसिटी बढ़ते रहता है, तो इस तरह से परवलयाकार, परवलय के आधार का पैराबोलिक बनता है ये, है ना, क्योंकि बल लगातार बढ़ रहा है, कम टाइम में, फिर पहले शुरुआत में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है तो टाइम लग रहा है, लेकिन लगातार अगर बल लग रहा है तो उसके वेलोसिटी में जो त्वरण जो है यूनिफॉर्म बना हुआ रहेगा और यूनिफॉर्म में एक्सेलरेशन बना रहेगा, तो क्या बनता है, इस प्रकार से बनता है। तो यहाँ पर क्या परवलय के आकार का होगा, इस बात को ध्यान में रखेंगे। चलिए समझ गए, अगला सवाल ले लीजिए, क्या है अगला सवाल, क्या होगा जल्दी से। स्ट्रेट लाइन नहीं होगा, पर पहुँचा था पर दस मिनट लेट हो गया, जिसकी वजह से मुझे अंदर जाने नहीं दिया। सो मुझे ये बताइए कि आपकी, ठीक है, सही है, ये आपका जो है लास्ट मैसेज है। चलिए हो गया। चलिए ये बस, ये द डीप सी डाइवर में हर्ट, क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, a deep sea diver may hurt his ear drum during diving because of the lack of, है ना, क्या बोल रहा है, एक गहरे समुद्र में एक गोताखोर डाइविंग के दौरान अपने कान के पर्दे को चोट पहुँचा सकता है। क्यों ऐसा होता है, कैसे होता है ऐसा? विस्थापन एंड टाइम है, हाँ बिल्कुल, विस्थापन टाइम के साथ बल लगा रहे हैं तो एसिलरेट हो रहा है, एसिलरेट हो रहा है तो फिर आगे हो जा रहा है, ठीक है। अगला क्या है, गहरे समुद्र में एक गोताखोर, देखिए एक गोताखोर जब जाता है गहरे समय में, तो जब बाहर है, ध्यान दीजिएगा, जब वो बाहर है तो उसके शरीर पे जितना प्रेशर लग रहा है, कान में भी लगेगा, माथा में भी लगेगा, सभी जगह लगेगा, जितना प्रेशर लग रहा है पानी में जाने के बाद उतना ही प्रेशर लगेगा क्या? अगर पानी में शुरुआती में गया तो यहाँ प्रेशर, मान लिया यहाँ पी है, यहाँ पी वन है, और अंदर गया पी टू लगेगा, और अंदर गया पी थ्री लगेगा। अब बताइए उसके शरीर पे जो प्रेशर लग रहा P, P one, P two, P three, सबसे ज्यादा प्रेशर कौन सा है? पी वन है, पी है या पी थ्री है? सबसे ज्यादा प्रेशर कौन सा है, जल्दी से बताइए।
अरे भाई आप जवाब क्या दे रहे हैं, मैं पूछ क्या रहा हूं? ऑल राइट, डी क्यों बोल रहे हैं? मैं क्वेश्चन जो पूछा उसका जवाब दीजिए, इसका बाद में दीजिएगा। ये जो प्रेशर पानी के सतह में P1 है, P2 है, P3 है, सबसे ज्यादा P1 pressure है या P3 pressure है? जल्दी बताओ। P3 pressure है, क्योंकि इतने वाटर का दबाव उस पर रहेगा। तो इसके शरीर में जो नॉर्मल हवा का दबाव सह रहा था वो अचानक इधर आएगा तो होगा क्या, हमारे बाकी मसल्स वगैरह तो फिर भी कुछ रिजिड होते हैं, कुछ सह लेगा, ठीक है, सह लेगा। लेकिन होता क्या है, लेकिन कान और कान के पर्दे आंतरिक भाग जो है वो उतना नहीं, जैसे आंख में चश्मा पहन के लोग जाते हैं क्योंकि आंख बहुत कोमल होता है, कान के पर्दे बहुत कोमल होते हैं, उसको ना हार्म कर सकता है। तो इसी वजह से बोला जाता है उच्च, क्यों भैया, जैसे जैसे नीचे जाते हैं वैसे वैसे क्या होता है, प्रेशर क्या हो जाता है, बढ़ता जाता है मेरे दोस्त, बढ़ता जाता है, ठीक है। तो उच्च वायुमंडलीय दाब है ना, high atmospheric pressure, B is the right answer. जिसका जिसका बी है, है ना, B, B is the right answer. High, अच्छा सॉरी एटमॉस्फेरिक प्रेशर नहीं होगा, I am sorry, I am so sorry, atmospheric नहीं, वाटर प्रेशर है ना, उच्च जल दबाव। एटमॉस्फेरिक तो जल के बाहर रहेगा तब होगा ना, ठीक है ना। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल ले लेते हैं। अगला सवाल, निम्नलिखित में से किसमें ध्वनि की गति अधिकतम होगी, बताइए। ये जो बताया जा रहा है ध्वनि की गति किसमें अधिकतम होगी, ऑप्शन देखिए और जवाब दीजिए जल्दी से, किसमें अधिकतम होगी। आप इस बात का हमेशा ख्याल रखिएगा, यूनिवर्सल ट्रूथ है कि साउंड की जो गति होता है, वेलोसिटी ऑफ साउंड सबसे ज्यादा होगा सॉलिड में, उसके बाद होगा लिक्विड में, उसके बाद होगा गैस में, ठीक है। साउंड की गति सबसे ज्यादा होगा सॉलिड में, लगा था, हाँ ठीक है। तो अब क्यों होगा ऐसा, क्योंकि इसके अणु जो है ना ज्यादा कॉम्पैक्ट होते हैं, बिल्कुल पास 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 होते हैं, तो वो जो है ना एक दूसरे को वाइब्रेट करेंगे, खट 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 वाइब्रेट करेंगे तो तेजी से, इसलिए बोला गया स्टील में जो है ना सबसे ज्यादा तेजी से भागते, बहुत ज्यादा कॉम्पैक्ट होता है इसके तुलना में, है ना। ये जो है लिक्विड थोड़ा थोड़ा दूर होता है और गैस जो होता है और ज्यादा ज्यादा दूर होता है, ठीक है, समझ लीजिएगा। अच्छा एक चीज ऐसा देख सकते हैं उदाहरण, कभी मोबाइल में ही आप देख सकते हैं, मोबाइल में ऐसा करते हैं, कई बार मैं भी करता हूँ, नहीं सुनाई देता है, सॉलिड देन वाटर देन, ठीक है। मोबाइल बज रहा है, आप मोबाइल को सुन रहे हैं, ये कान के पास ऐसे यहाँ पे एक सटाइएगा मोबाइल के स्पीकर को, चाहे यहाँ पे सटाइएगा चाहे यहाँ पे सटाइएगा, है ना, सॉलिड में कान के पास देखिएगा, डायरेक्ट कांटेक्ट में जब आएगा सॉलिड से सॉलिड में, वो वाइब्रेट ज़्यादा करेगा, आपका आवाज़ भी ज़्यादा सुनाई दे देगा, सुनाई देना चालू हो जाएगा। चाहे साउंड कम भी कर लीजिए, उसके बाद भी यहाँ पर टच कीजिए तो उसका वाइब्रेशन से आपका ईयर जो है ना समझ जाता है कि ये क्या हो रहा है। होता है कि नहीं होता? करके देखें कभी? देखे तो होंगे, मैं करके कई बार देखा हूँ। ठीक है, अगला सवाल, तो यहाँ पर क्या जवाब हो गया? यहाँ पे हो गया लकड़ी, ठीक है ना, यहाँ पे हो गया लकड़ी, ऊड में सबसे ज्यादा तेजी से साउंड चलेगा। अगला सवाल क्या है देख लीजिए, जब सितार और बांसुरी को एक ही नोट पर बजाया जाता है, ठीक है, जब सितार और बांसुरी को एक ही नोट पर बजाया जाता है तो उत्पन्न ध्वनि को एक दूसरे से अलग किया जा सकता है क्योंकि इसमें अंतर होता है। क्या चीज का अंतर होता है बता दो, क्या चीज का अंतर होता है, क्या अंतर होता है? अरे यार लाउडनेस ओनली <laughs> बड़बोलापन, अरे भाई ये गलत है ये, ठीक है ना। पिच, लाउडनेस, क्वालिटी। देखिए बोल रहा है कि एक ही नोट पे है ना, flute on the produce can be distinguished from the each other because of their same note पे बजाया जाता है तो उसका पिच और लाउडनेस तो सेम ही होगा, तो बदे, बदले, बदलेगा क्या भैया? तो उसकी क्वालिटी, ढोलक में बजाया जा रहा है कि भैया नगाड़ा में बजाया जा रहा है या बांसुरी में बजाया जा रहा है, किसमें, तो उसके क्वालिटी के आधार पे डिफ्रेंशिएशन होगा उसका। सी इज द राइट आंसर, गुणवत्ता के आधार पर, सी इज द, ठीक है, नहीं क्वालिटी के आधार पे पिच और लाउडनेस दोनों ठीक है, वो जो होगा क्वालिटी किस वायर का किस मटेरियल का यूज किया जा रहा है, ठीक है। मान लेते हैं जैसे कि देख लीजिए कोई क्वालिटी जैसे सितार में हो गया और क-, किस प्लेस पे बजाया जा रहा है, तो quality is the right answer, यहाँ पे ध्यान रखिए। थोक मापकांक और पानी का घनत्व हवा की तुलना में अधिक है, बताइए इतनी सारी जानकारी के साथ हम कह सकते हैं कि हवा में ध्वनि का वेग पानी में इसके मान से बड़ा होगा, पानी में इसके मान से छोटा होगा, पानी में इसके मूल्य के बराबर होगा, तुलना पानी में इसके मूल्य से नहीं होगी। यह थोड़ा लेवल हाई है। देखिए क-, दुर्गेश पूछ रहे हैं पिच क्या होता है। देखिए लाउडनेस और पिच में क्या अंतर होता है, सुनिए मेरी बात। जब साउंड प्रोड्यूस किया जाता है वो कितनी इंटेंसिटी के साथ कितनी दूर जाती है, डैट इज द पिच। और लाउडनेस का मतलब कितना फैलता है, कितना वाइब्रेट करता है, कितना फैलता है, वो लाउडनेस। जैसे कि देखिएगा पुरुष जो होता है, पुरुष की जो है ना लाउड, जो मेल जो बोलता है उसके आवाज़ में लाउडनेस ज़्यादा होता है, और फीमेल्स की जो होता है पिच हाई होती है, इसलिए देखिए वो जब चिल्लाएगी ना दूसरे मोहल्ले तक आवाज़ जाएगा, ठीक है ना। और पुरुष जब चिल्लाएगा तो घर हिल जाता है, बोलता है घर हिलेगा, घर से बाहर बात नहीं जाता है। लेकिन समझ रहे कि नहीं समझ रहे? समझ ही रहे हैं। चलिए अब बताइए क्या पूछा जा रहा है यहाँ पे।
हाँ बताइए, आएगा। देखिए क्या होता है थोक मापांक यानी बल्क मॉड्यूलस क्या होता है। पहली बात तो ये जानना होगा आपको कि बल्क मॉड्यूलस क्या होता है। बोला जाता है ना, चलिए हो गया आंसर। सुनिए मेरी बात, थोक मापांक यानी बल्क मॉड्यूलस और डेंसिटी ऑफ वाटर है ना, greater than those of the air, है ना। वाटर की पूछ रहा है कि बल्क मॉड्यूलस का मतलब क्या होता है, वाटर है मान लेते हैं, ठीक है, उस पे जो है वाटर है इस तरह से, उस पे प्रेशर चारों तरफ लग रहा है, चारों तरफ से प्रेशर लग रहा है। और डेंसिटी क्या होता है, डेंसिटी अब क्या बल्क मॉड्यूलस ये हो गया, समझिएगा बात को। और डेंसिटी की बात क्या हो गया कि भैया पर यूनिट वॉल्यूम में, पर यूनिट वॉल्यूम में कितना मास रह सकता है, यानी कि मास बाय वॉल्यूम, यही है यहाँ पे। तो ये इस पे जब चारों तरफ से प्रेशर पड़ रहा है बल्क मॉड्यूलस, तो ये कितना रेजिस्ट कर रहा है, कितना अपोज कर रहा है नहीं बदलने के लिए, है ना। कुछ बदल जाएगा आराम से, कुछ नहीं बदलेगा आराम से। जैसे कि देख लीजिए कुछ चीज़ों को आप ब-, दबाना चाहेंगे, दबाएंगे तो चिपक जाएगा, दब जाएगा, रुई, स्पंज, ये सब। लेकिन वही लोहा को दबाने की कोशिश कीजिए, वो नहीं दबेगा। तो क्या होगा, उसका जो है ना रेजिस्टेंस क्षमता जो है पानी से या रुई से ज़्यादा है। तो अगर बोला जाए तो बल्क मॉड्यूलस क्या है भैया, पूछ रहा है कि थोक मापांक और पानी का घनत्व हवा की तुलना में अधिक है। पानी, हवा ज्यादा आराम से दबेगा कि पानी ज्यादा आराम से दबेगा? हवा ज्यादा आराम से दबेगा। तो मतलब ज्यादा आराम से जो दब गया उसका बल्क मॉड्यूलस कम है, उसकी डेंसिटी भी कम है। अब पानी आराम से नहीं दब रहा है, इसका बल्क मॉड्यूलस भी ज्यादा है और डेंसिटी भी ज्यादा है, हवा की तुलना में तो ज्यादा है ना कि नहीं है? बिल्कुल है। अब क्या पूछ रहा है, इतनी सारी जानकारी के साथ हम कह सकते हैं कि हवा में ध्वनि का वेग क्या होगा। अब बताइए अब क्या होगा, जितना बल्क मॉड्यूलस जिसका ज्यादा रहेगा, जिसका डेंसिटी जिसका ज्यादा रहेगा, जो ज्यादा कॉम्पैक्ट रहेगा, उसमें साउंड ज्यादा तेजी से दौड़ेगा, और जितना कम रहेगा साउंड उतना कम तेजी से दौड़ेगा। ठीक है, चौबीस लोग खिड़की से झांक रहा है, चलिए कोई बात नहीं है, ठीक है, सीख तो रहे हैं ना, सीखना जरूरी है। तो द लार्जर देन, क्या बोल रहा है क्वेश्चन अब, अब क्या है कि क्या बोलता है कि the velocity of sound is larger than the its value in water.
Smaller than the value in water, है ना। तो एयर का पूछ रहा है ना, say that the velocity of sound in air, हाँ एयर का स्मॉलर होगा, छोटा होगा, किससे? वाटर से छोटा होगा। अब मुझे सिर्फ इतना बता दीजिए, जितने लोग उपस्थित हैं सभी को समझ में आया कि नहीं आया ये क्या मैं बताया हूँ? ये क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं? एक मैच्योर दिमाग चाहिए समझने के लिए, मैं समझ रहा हूँ आपको नहीं समझ नहीं आता है कोई बात नहीं, लेकिन समझाएँ तो समझ में आया कि नहीं। अब और सामान्य भाषा में समझिए इसको। जो चीज जितना ज्यादा डेंस रहेगा साउंड उसमें उतना तेजी से चलेगा, जो जितना कम डेंस रहेगा साउंड उतना कम धीरे चलेगा। बल्क मॉड्यूलस भी वही प्रॉपर्टी है किसी मैटर का कि वो जो है किसी कंप्रेशन किसी प्रेशर को झेलने का विरोध कितना करता है। जितना ज्यादा विरोध करने की क्षमता होगा वो उतना ज्यादा डेंस होगा, जितना कम विरोध करने का क्षमता होगा वो कम डेंस होगा। तो जो जितना ज्यादा डेंस होगा साउंड आराम से चलेगा। तो पानी में इसलिए साउंड ज्यादा तेजी से चलता है एयर के कंपैरिजन में, है ना। हम और अब बात करते हैं तो साउंड तो एयर में ही जा रहा है, लेकिन उससे ज्यादा पानी में जाएगा। तो अब जाके तालाब में घुस के जो है, है ना, एक दूसरे को बतियाने का कोशिश कीजिएगा, बोलिए सर जाइए नहीं रहा है। तो भैया आपका कान जो है पानी में जो वाइब्रेशन होके आता है तो उसकी गति भापने योग्य एक्सपीरियंस नहीं किया है, पहली बात तो ये है। दूसरी बात तो वो जो है ना डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है बहुत सारा, ठीक है। आपने ऑप्शन दो दिए हैं, उसमें एक को आप खुद एलिमिनेट कर दिए, मतलब हम कहाँ है, <laughs> अच्छा क्या पूछ रहे हैं, पानी में इसका मान, अच्छा देखते हैं कोई ऑप्शन क्या गड़बड़ है क्या। Larger than the value in water पूछ रहा, वेलोसिटी ऑफ साउंड एयर में वाटर से ज्यादा है, एयर में नहीं, गलत हो गया। Smaller than value in water, है ना, स्मॉलर है बिल्कुल, हाँ स्मॉलर है। वेलोसिटी कहाँ कम होगा भाई, एयर में कम होगा, किससे, तो वाटर से। फिर क्या है, is equal to value of water, बिल्कुल गलत। Can not be compared with its value in water, नहीं गलत बात। चलिए अगला सवाल क्या है, टेबल में बोल ही नहीं सकते, अच्छा चलिए कोई बात नहीं, क्या बोलना चाह रहे हैं। अगला सवाल, एक स्प्रिंग मास सिस्टम एक कार में झूलता है, एक स्प्रिंग मास सिस्टम एक कार में झूलता है, यदि कार क्षैतिज स्तर पर तेज हो जाती है तो दोलन की आवृत्ति क्या होगी। क्या क्वेश्चन पूछ रहा है कि एक कार है, ठीक है ना, इसमें स्प्रिंग मास सिस्टम से जो है ना कोई एक स्प्रिंग मास सिस्टम वाला जो है वेट लटकाया हुआ है, कार में झूलता है। यदि कार की क्षैतिज सड़क तेज हो जाती है, क्षैतिज गति, car accelerate on horizontal road, the frequency of oscillation will be, ये अगर तेज हो जा रही है कार, अगर तेज भी हो जा रहा है तो कार की स्पीड से इसका कोई मतलब है क्या? ये क्या होता है, जब वाइब्रेट होगा तो ये ऊपर नीचे ये अपने से होगा, इसके स्पीड से कुछ मतलब नहीं होगा, ठीक है। तो इंक्रीज होगा, डिक्रीज होगा, रिमेन सेम होगा, बिकम जीरो होगा, क्या होगा?
हिंदी में ऑप्शन देखिए 26 का, क्या कुछ गड़बड़ था क्या, कुछ गड़बड़ था क्या? हाँ, तो ये क्या होगा, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, उसका जो है आपका स्प्रिंग मास सिस्टम में ऑस्किलेशन जो है उतना ही होगा, है ना। अगर वो एसिलरेट भी करता है तो, है ना, एसिलरेट करता है तो भी कोई दिक्कत नहीं होता। हाँ, इसका फर्क कब पड़ेगा, जब या तो मास बढ़ेगा, या तो मास बढ़ेगा या तो प्लेस बदलेगा तब। तो यहाँ पर remain same, remain same is the right answer. समझ रहे हैं बात को, कोई दिक्कत? चलिए अगला, अगला सवाल ले लेते हैं। क्या है अगला सवाल, क्वेश्चन पढ़िए, क्वेश्चन पढ़िए। एक साधारण पेंडुलम की समय अवधि आयाम पर निर्भर करती है। एक साधारण पेंडुलम जो है उसका जो है सम, आवर्त काल क्या बोल रहा है कि टी जो है क्या चीज पे डिप-, डिपेंड करेगा, तो ये एम्पलीट्यूड यहाँ से जो यहाँ तक जो आ रहा है वो एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करेगा, है ना, आवर्त काल। दूसरी बात है स्प्रिंग वॉच द्वारा दिखाया गया समय गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण के साथ बदलता रहता है। स्प्रिंग वॉच जो है, जो भी मास है जो बता रहा है इस तरह से स्प्रिंग वॉच, ठीक है ना, गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण के साथ बदलेगा ये बता रहा है। दूसरी बात, साधारण पेंडुलम में समय अवधि पेंडुलम की लंबाई के साथ रैखिक रूप से भिन्न होगा। साधारण पेंडुलम और समय अवधि पेंडुलम की लंबाई के साथ रैखिक रूप से भिन्न होगा। और पेंडुलम की लंबाई और समयावधि के बीच ग्राफ एक पैराबोला होगा। क्या होगा बताओ। पहली बात क्वेश्चन तो है, इसको थोड़ा सा सिंपल हार्मोनिक मोशन थोड़ा सा हमको बताना होगा। एक काम करते हैं, ये वाला क्वेश्चन हम लोग इसलिए करेंगे, कल जो है फर्स्ट 15 मिनट हम आप लोगों को, अगर समय पे आप लोग सभी लोग जुड़ जाइएगा तब पहले सिंपल हार्मोनिक मोशन हम बता देते हैं पहले, ठीक है ना। ये बहुत सारा कॉन्सेप्ट, एक कॉन्सेप्ट से क्लियर नहीं होगा, ये बाकी की तरह एक बार बता दे तो नहीं, वो उलझ जाइएगा आप लोग। तो कल पंद्रह, पहला 15 मिनट, 15 से 20 मिनट जो है ये टॉपिक पे हम चर्चा कर देंगे आप लोगों को, और इससे जुड़े सवाल, अब क्योंकि इससे आगे जो है ना सारे इसी से जुड़े हुए ही सवाल आएंगे, तो इसको हम पहले क्लियर करेंगे आप लोगों को, उसके बाद ये वाले सवाल इस तरह का बताएंगे, है ना। क्या कुछ चीज़ें तो बताई जा सकती है, तुरंत तुरंत बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन, आ, लेकिन कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर आप लोगों का नहीं होगा, बहुत सारे प्लेसेस के आधार पे क्या होगा। अब चलिए कुछ हम लोग कुछ बातें और कर लेते हैं, क्या बातें। अब जल्दी जल्दी आप लोग कुछ जो पहला क्लास में हम लोग किए थे वो बताइएगा, ठीक है।
बताइए मुझे लेंथ का, इजी सवालों में से पूछ रहा हूं, इजी सवाल है यहाँ पे, ठीक है। लेंथ, इसका एसआई यूनिट क्या होगा? लेंथ का एसआई यूनिट क्या होगा? और डायमेंशन के लिए कौन सा वर्ड यूज करते हैं इसमें, डायमेंशन के लिए जल्दी से बताएंगे। लेंथ, उसका आंसर बता देंगे, समझेंगे नहीं आंसर बता देंगे। आंसर जो है आप देख लेना वीडियो पलट के, उसका आंसर जो होगा लास्ट ऑप्शन होगा, डी वाला होगा, आंसर वही है, ठीक है। आपको समझाने के लिए मुझे चारों ऑप्शन पे समझाना पड़ेगा पहले। बताइए क्या होगा लेंथ का एसआई यूनिट क्या होगा बताओ? मीटर होगा, बिल्कुल मीटर होगा, ठीक है। अब मुझे बता दीजिए फोर्स का एसआई यूनिट क्या होगा? फोर्स का एसआई यूनिट क्या होगा और डायमेंशन क्या होगा? फोर्स का एसआई यूनिट और डायमेंशन क्या होगा जल्दी बताएंगे। मीटर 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 मीटर, बिल्कुल सही है। फोर्स का एसआई यूनिट क्या होगा? फोर्स का क्या होगा? अब मुझे बताइए ये लेंथ और फोर्स में दोनों में फंडामेंटल यूनिट कौन है? फंडामेंटल यूनिट कौन है जल्दी से बताएंगे। न्यूटन, ठीक है, इसका एसआई यूनिट न्यूटन होगा, ठीक है। ये दोनों में फंडामेंटल यूनिट कौन है लेंथ और फोर्स में? क्या होगा फंडामेंटल यूनिट? तो फंडामेंटल यूनिट बिल्कुल सही है, लेंथ होगा, है ना, लेंथ। अब मुझे ये बताइए फंडामेंटल यूनिट कितने हैं, कितने फंडामेंटल यूनिट है? सेवन है। ये सेवन का नाम कौन कौन बताएगा जल्दी बताओ, कौन कौन होगा? हाँ कौन कौन होगा? लेंथ, मास, है ना, मास के लिए क्या हो जाएगा? मास के लिए क्या हो जाएगा जल्दी बताओ। अच्छा ठीक है, और टाइम के लिए क्या हो जाएगा? करंट के लिए क्या हो जाएगा? लाइट के लिए क्या हो जाएगा, है ना, लाइट की जल्दी से बताएंगे। सात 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 सात, अफरोज जी आपको जो है क्या पढ़ना चाहिए, ग्रेजुएशन में आपका बायोलॉजी में पेपर है तो सिक्स टू एट में क्या करना चाहिए? ऐसा कोई कंडीशन नोटिफिकेशन में दिया है क्या? साइंस के टीचर्स कॉमन होते हैं, जो है सिक्स टू एट में साइंस के टीचर कॉमन होते हैं, उनको सब पढ़ना पड़ता है, ठीक है, उनको सब पढ़ना पड़ता है, है ना। लेंथ हो गया, मास हो गया, टेम्परेचर हो गया, है ना, कैंडला हो गया, मतलब सब्सटेंस हो गया, लाइट हो गया और करंट हो गया। चलिए ये सब का बताइए, सबका ऐसा यूनिट क्या होगा? ये सात है ना आपके पास, सात ही है ना, ज्यादा हो गया, चार पाँच छः सात, ठीक है, बताइए,
नहीं साथ ही है। आज से तो पाँच बजे तक की क्लास हो गई, बस एक घंटे का गैप।
ठीक है, हाँ सिंपल है, मीटर हो गया, है ना, केजी हो गया, टेम्परेचर का
ये पीडीएफ तो डाउनलोड
कौन सा सिस्टम होगा, देखिए मैडम भी आ गई है, है ना, करंट का एम्पियर हो गया, सब्सटेंस का मोल हो गया, लाइट का कैंडेला हो गया, क्या छूट गया?
छः ही हुआ है क्या?
सात है ना, तो साथ में कौन कौन है? सभी जो सब्जेक्ट सीटेट में होगा वो पढ़ना है, सीडीपी को नहीं पढ़ना है। सीडीपी का नहीं पढ़ना, क्या मतलब सीडीपी का नहीं पढ़ना? जल्दी से बताइए यहाँ पे। साइड, साइड ही है, अरे भाई चलो, और एक कौन सा छूट रहा है, ये क्या लिखे हैं, ये क्या लिखे हैं, एक जो आपका थर्मोमीटर, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस हो गया, इंटेंसिटी हो गया, इलेक्ट्रिक करंट लिखा, करंट का हो गया एम्पियर।
टेम्परेचर का पूछ रहे क्या?
टेम्परेचर का पूछ रहे हैं क्या?
केल्विन हाँ, टेम्परेचर है नहीं इसमें।
टेम्परेचर का तो केल्विन हो गया ना, कहाँ गया टेम्परेचर? टेम्परेचर, अच्छा हाँ यहाँ पे टेम्परेचर केल्विन हो गया ना, बिल्कुल। चलिए ये सारे हो गए। अब इसके बाद एक बात बताइए, ये तो हो गए आपके फंडामेंटल, आप लोग समझ ही रहे हैं, है ना, सिंपल सी बात है। अब जो डेराइव्ड यूनिट जो बात करते हैं, डेराइव्ड फॉर्मूला जो बात करते हैं,
वो भी बता दो ना, स्टेरेडियन, रेडियन, सप्लीमेंट।
हाँ हाँ दो और भी, एक मिनट देख लीजिए, है ना, ठीक मैडम याद दिला दी। फंडामेंटल यूनिट में दो और होते हैं, है ना, दो होते हैं जिसको सप्लीमेंट्री, कम्प्लीमेंट्री भी, कॉम्प्लीमेंट्री या सप्लीमेंट्री भी बोलते हैं। क्या होते हैं? पहले सप्लीमेंट्री, कॉम्प्लीमेंट्री बोलते हैं, है ना, यूनिट। ये क्या होते हैं? जो चीज जो है सिंगल सिंगल में सीधे टू डी थ्री डी में जो मापा जा सकता है, ये दो है। यहाँ पर देखिए सप्लीमेंट्री में दो होंगे। इसको, इसमें जो होता है एंगल मेजरमेंट किया जाता है, एंगल, है ना, दोनों में एंगल ही मेजरमेंट किया जाता है। एक में होता है टू डी, टू डी वाला एंगल मेजर करेंगे और एक में होता है थ्री डी वाला एंगल मेजर करेंगे। टू डी वाला एंगल का मतलब क्या हो गया, जैसे कि आप पहले स्कूल में प्रकार से मापते रहते थे, बनाते रहते थे ना, कोन ऐसा इस तरह का, तो एंगल कितने डिग्री पे है ये सारा मापने का, तो ये हो गया थ्रू टू डी से मेजर किया जाता है रेडियन। और ये स्ट्रेडियन का मतलब क्या हो जाता है, ठोंगा वाला समझ लीजिए, है ना, ठोंगा वाला इस तरह से। कुल्फी खाए है ना, कुल्फी खाते होंगे ना, है ना, उसमें जो है उस तरह का मेजर किया जाता है, या तो ऐसे भी हो सकता है कभी-कभी इस तरह का, ठीक है। तो इसको कहते हैं स्ट्रेडियन और इसको रेडियन। ये भी आपका हो गया फंडामेंटल यूनिट, ठीक है। ये फंडामेंटल यूनिट में यहाँ पे हो गया। ये सब छोटे छोटे देखिए, ये सब जो है ना मैं आपको पढ़ाऊंगा नहीं, बीच बीच में कभी कभी यही जैसे अभी लास्ट का पाँच मिनट में बात कर लिया, लास्ट का एमसीक्यू किया, उस एमसीक्यू के बाद इधर पाँच दस मिनट पुराने वाले बिल्कुल इजी जो कि सिली मिस्टेक से छूट जाते हैं वो सब नहीं छूटना चाहिए, उस पर बात कर लेंगे, समझ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए उसके बाद आ जाता है जो डेराइव यूनिट की बात कर रहे थे हम लोग, डेराइव यूनिट की जो बात कर रहे थे इसको जो है हम लोग कल बात कर लेंगे। आप लोगों को पता है डेराइव का मतलब जो दो या दो से ज़्यादा फंडामेंटल यूनिट मिला के जो काम किया जाता है। जैसे कि फोर्स की बात कर लिए, सिंपल सी बात, फोर्स इक्वल टू क्या होता है, एम ए। तो यहाँ मास का यूनिट भी चाहिए, एक्सेलरेशन का यूनिट भी चाहिए। अब एक्सेलरेशन अपने आप में जो है ना डेराइव यूनिट है, तो इसके लिए formula V minus U by T करके आपको निकालना पड़ेगा एक्सेलरेशन, फिर उसके बाद पुट करना पड़ेगा, फिर उसके बाद डायमेंशन निकालना पड़ेगा, जो कि बताया था कल के क्लास में हमने, ठीक है। तो चलिए यहाँ से आगे जो है मोर्चा संभालेगी महारथी जी, है ना, मैडम शालिनी।
हाँ, अभी अगर जागरण हो रहा होता तो, तो शालिनी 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 शालिनी। अच्छा, ये किसकी वजह से होता है? ये रेवर्बरेशन और इको, यानी कि आपको जो ये प्रतिध्वनि या ये जो आवाज़ गूंजने की सुनाई देती है, ये साउंड की किस प्रॉपर्टी की वजह से होता है? जल्दी से बताइए, ये ध्वनि का कौन सा गुण है? दो क्वेश्चन पूछेंगे बस, जल्दी से बताइए। एको या रेवर्बरेशन, प्रतिध्वनि जिसे कहा जाता है, वो किस कारण से होता है? तो क्या बता दोगे? मल्टीपल रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, है ना, मल्टीपल रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। और मिनिमम डिस्टेंस कितना चाहिए एको के लिए?
चलिए करेंगे ये सब, सर करवाएंगे। So a very good morning to everyone, very good afternoon to everyone. आप सभी लोगों का स्वागत है Bihar Adda247 के YouTube चैनल पे। हम यहाँ तैयारी कर रहे हैं बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 की, जहाँ आप बनने वाले हैं बहुत ही उम्दा, बहुत ही शानदार अध्यापक अध्यापिका या शिक्षक शिक्षिका कक्षा वर्ग छठी, आठवीं, नौवीं, दसवीं के, है ना। So very good morning to everyone. तो चलिए, तो क्या पढ़ा आप लोगों ने? यूनिट्स पढ़ रहे थे आप लोग, मात्रक की बात कर रहे थे, है ना। तो यूनिट्स में, यूनिट के अंदर यानी कि मात्रक के अंदर आप लोगों को सर बता के गए हैं कि अगर हम एसआई पद्धति की बात करें, अगर हम एसआई पद्धति की बात करें यानी कि एसआई सिस्टम की अगर हम बात करें, एसआई की फुल फॉर्म क्या होती है? एसआई की फुल फॉर्म होती है सिस्टम इंटरनेशनल। क्या होती है इसकी फुल फॉर्म? सिस्टम इंटरनेशनल। यानी कि जब इंटरनेशनल लेवल पे जब कई सारे देशों के लोग बैठे होंगे और पता लगाना होगा कि इस कुर्सी का वजन कितना है, अमेरिका वाले कह रहे होंगे पाउंड्स में, कोई बात कर रहा होगा ग्राम में, है ना। तो इसी तरीके से ये दूरी की बात की जाए, कोई कर रहा होगा मील में, कोई कर रहा होगा फुट में, है ना, आप लोग बता रहे होंगे बीघा में। तो वहां पे जब अलग-अलग देश के लोग बैठे होते हैं तो हमने एक सिस्टम को अपना फिक्स कर लिया है कि उस दौरान यही कुछ फंडामेंटल यूनिट्स हैं जो कि यूज़ की जाएंगी। और वही फिर आपको सर ने बताया कि लेंथ यानी कि लंबाई मापनी होगी तो आप किस में मापेंगे? मीटर में मापेंगे। अगर आपको मास यानी कि द्रव्यमान मापना होगा तो आप किलोग्राम का इस्तेमाल करेंगे। अगर आपको टाइम मापना होगा तो आप सेकंड का इस्तेमाल करेंगे। अगर आप लोगों को टेम्परेचर नापना होगा तो आप केल्विन का इस्तेमाल करोगे। अगर आपको आ, क्या मापना होगा, करंट मापना होगा यानी कि विद्युत धारा मापनी होगी तो आप किसका इस्तेमाल करेंगे? आप एम्पियर का इस्तेमाल करेंगे। ज्योति तीव्रता, ज्योति तीव्रता यानी कि ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ल्यूमिनस इंटेंसिटी किसमें मापी जाती है? ल्यूमिनस इंटेंसिटी नापी जाएगी कैंडेला में। सिंबल यूज करते हो आप कैपिटल सी स्मॉल डी। और लास्ट होता है आपका पदार्थ का परिमाण यानी कि अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। और जब अमाउंट ऑफ सब्सटेंस की बात की जाती है तो वो मापा जाता है किसमें? मोल में। यही कुछ आप लोगों ने पढ़ा है ना। उसके बाद और क्या बताया सर ने? उसके बाद आप लोगों को सर ने बताया कि there are two supplementary units as well. इसके अलावा दो सप्लीमेंट्री यूनिट्स भी होती हैं और वो सप्लीमेंट्री यूनिट्स कौन सी होती हैं? एक होता है आपका प्लेन एंगल, जिसे आप कहते हैं समतल कोण, यानी कि जब तल कैसा होगा, समान होगा, प्लेन होगा, जिसे टू डी के नाम से कहा गया है ना। तो टू डी में यानी कि जब आपको एक स्क्वायर का एंगल नापना होगा तो स्क्वायर का आप एंगल नापेंगे किसमें, रेडियन में, सिंबल यूज करेंगे आर ए डी, ठीक है। और जब आपको किसी क्यूब का, यानी कि अगर इस कमरे का कोना नापना होगा तो वो मापा जाएगा किसमें, यानी कि थ्री डी वाले को बोला जाता है क्या, सॉलिड एंगल, यानी कि धनकोण, और वो धनकोण मापा जाता है फिर किसमें, स्टेरिडियन में। और सिंबल आप क्या यूज करते हैं, एस आर। बाकी डिराइव्ड यूनिट्स हैं वो सब है, है ना, यही कुछ ऐसा ही पढ़ रहे थे। चलिए, तो आप लोगों की फिजिक्स सर करवा ही रहे हैं बहुत अच्छे तरीके से। अब हम इसके आगे करेंगे क्या, आप लोगों का बायो, ठीक है। Next will continue with biology. शिक्षक भर्ती आज क्या करें, आज हम पढ़ते हैं क्या, आज हम पढ़ेंगे आ, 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 डिजीजेस करते हैं, ठीक है। पहले आप लोग बैक्टीरियल फंगल कुछ ऐसी डिजीजेस मेरे साथ कर चुके हो, है ना, बैक्टीरियल फंगल वायरल ऐसी डिजीजेस हमने कर ली थी। आज हम करेंगे नॉन कंजेनाइटल या फिर आप कह सकते हो डेफिशिएंसी डिजीजेस या एल्जाइमर या फिर कुछ ऐसा, ठीक है। तो आपकी उनसे हट के जो फैलती नहीं है, नॉन, नॉन इन्फेक्शियस डिजीजेस जो होती हैं, जो छू के नहीं फैलती हैं, उन डिजीजेस के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। मैम आपकी क्लास ओवर, कौन सी क्लास ओवर? मेरी तो क्लास अब शुरू हुई है, ठीक है, मेरी क्लास तो अब शुरू हुई है। सो, जल्दी से देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों का कह रहा है, बताइए आर्थराइटिस किसकी वजह से होता है। आर्थराइटिस भी कह देते हैं, गठिया बाय गाउट भी कहा जाता है इसे, कई बार आप लोग इसे गाउट के नाम से भी पढ़ेंगे, है ना। गाउट के अंदर ज़्यादा एक्यूमुलेशन होता है, बट फिर भी फिलहाल अभी यहाँ पे आर्थराइटिस कहा गया है तो आप आर्थराइटिस से ही बता दीजिए।
मैम पेड क्लास का पीडीएफ प्रकाश, हर पेड क्लास का पीडीएफ उसी क्लास में भी मिल जाता है, और जहां आपकी क्लास दी हुई है ना वहीं पे पीडीएफ का भी लिंक होता है। आपको सारी पुरानी क्लासेस का, नई क्लासेस का, मैं क्लास में भी आपकी चैट में वो पीडीएफ अपलोड कर देती हूँ, सारी क्लासेस के पीडीएफ वहीं पे ही आपको मिल जाएंगे, यहाँ कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। स्टूडियो से इट टेक्स मी अराउंड ढाई से पौने तीन घंटे। अगर मैं मेट्रो स्टेशन तक बाई कार आऊँ तो ढाई घंटे, और अगर मैं आ, पूरा ही टोटल रास्ता पब्लिक ट्रांसपोर्ट से ट्रेवल करूँ तो तीन घंटे, यानी कि छः घंटे तो मेरे सिर्फ ट्रेवलिंग में जाते हैं, जस्ट फॉर यू, ठीक है। चलिए तो आ, बातें बाद में करेंगे, अब क्वेश्चंस करते हैं। Arthritis is caused by the deposition of which of the following in the joints of body. गठिया शरीर के जोड़ों में निम्नलिखित में से किसके जमाव के कारण होता है? तो आप क्या बता देंगे, फिलहाल अभी जहाँ पे अगर हम करेक्ट आंसर देखें अपना, तो करेक्ट आंसर आपका यूरिक एसिड ही होगा। करेक्ट आंसर आपका यूरिक एसिड होगा, बट आर्थराइटिस के अंदर आपका यूरिक एसिड एक्यूमुलेट नहीं होता है। मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। <clears throat> ये यूपीपीसीएस 2013 का क्वेश्चन है, बट एक्चुअली अगर हम लोग देखें ना, स्केलेटन सिस्टम, कंकाल तंत्र, ये रहा। देखिए बेसिकली अगर हम लोग यहाँ पे बात करें किसके बारे में, ठीक है मैम, हम सीटेट सेकंड पेपर पास है, फिजिक्स ऑनर्स है मेरा, तो सिक्स टू एट के लिए क्या पढ़ना पड़ेगा प्लीज़ बताइए। आपका सीटेट में आपने क्या लिया था? मैथ्स साइंस दोनों से पास किया हुआ है। इसके मौर्य आपका सीटेट में जो भी आपका सब्जेक्ट था ना, आप वही करेंगे, ठीक है, क्योंकि फिजिक्स वाले मैथ्स के लिए भी एलिजिबल होते हैं। एनीवेज देखिए, it is mainly a joint disorder. ये मेनली क्या होता है, ये आपके जोड़ों से संबंधित एक रोग है, जिसके अंदर होता है क्या है, जिसके अंदर ना मेनली आपका यहाँ पे क्या होता है, आपके जोड़ों के अंदर आपको सूजन दिखेगी, आपके जोड़ों के अंदर आपको ऐठन नजर आने लगती है। स्टिफनेस का मतलब है जैसे मान लो पैर मोड़ के बैठे हो तो सीधा नहीं कर पाओगे, सीधा करके बैठे हो तो मोड़ नहीं पाओगे, हाथ या तो पूरा उठेगा नहीं, उठ गया तो फिर हाथ नीचे होगा नहीं, तो आपके जोड़ जो है ना वो बहुत ज़्यादा स्टिफ हो जाते हैं, ऐंठ जाते हैं।
आप प्रॉपरली अपना हाथ पैर नहीं चला सकते, ठीक से चल नहीं पाते, पूरे दिन थकान सी लगती रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका होता क्या है, देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है इस तरीके से आपकी ये सूजन आ जाती है। ये नॉर्मल जोड़ है और ये आपका अफेक्टेड जोड़ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जोड़ों में क्या होता है, आपके जोड़ों के अंदर यहाँ पे इस तरीके से सूजन हो जाती है, ठीक है। अब ये आर्थराइटिस भी आपका कई अलग-अलग तरीके का होता है। जैसे एक तो होता है आपका रूमेटाइड आर्थराइटिस, जिसे आप गठिया बाय कहते हैं। ध्यान से सुनिएगा ये टॉपिक, इतनी डिटेल में फिर आपको और कहीं पे भी नहीं मिलेगा। आर्थराइटिस की अगर आप बात करते हो तो रूमेटाइड आर्थराइटिस क्या होता है, ये एक लॉन्ग टर्म डिजीज है। ऐसा नहीं है आज हुई दवाई खाई खत्म हो जाएगी। इनफैक्ट ये तो खत्म होती ही नहीं। एक बार अगर आपको आर्थराइटिस हो गया तो आपको लाइफ टाइम दवाई खानी पड़ती है, ठीक है। आपको लाइफ टाइम क्या करना पड़ता है, लाइफ टाइम आपको दवाई खानी पड़ती है। तो इसके अंदर आपके जोड़ों के अंदर इन्फ्लामेशन हो जाता है, यानी कि सूजन हो जाती है और उसके आसपास के जो टिश्यूज़ हैं वो भी सूज जाते हैं, ठीक है। ये आपके दूसरे ऑर्गन्स को भी अफेक्ट कर सकता है। तो ये आर्थराइटिस यानी कि गठिया बाई की अगर आप बात करते हैं तो गठिया बाई क्या है मैम, ये क्लास नाइन का लाइव चल रहा है ना, मैं क्लास नाइन में हूँ। क्लास नाइन के टीचर बनने के लिए अगर आप बात कर रहे हैं तो हाँ ये उसी के लिए लाइव चल रहा है, ठीक है। देखिए बुढ़ापे में होने वाली ये आम बीमारी है, ये जोड़ों में होने वाले सूजन से होता है, जिसकी वजह से जोड़ों में बहुत दर्द रहता है, जोड़ों में जकड़न हो जाती है। इसका कोई इलाज नहीं है, इसका कोई भी इलाज नहीं है, सिर्फ दर्द निवारक दवाइयों का ही उपयोग यहाँ पे किया जा सकता है, ठीक है। दूसरा होता है आपका ऑस्टियोआर्थराइटिस, ठीक है। दूसरा होता है, ज़्यादातर आमतौर पे कॉमन आपने गठिया बाय ही सुना होगा, बट दूसरा है आपका ऑस्टियोआर्थराइटिस। ये भी एक तरीके का जॉइंट इन्फ्लेमेशन ही है, यानी कि इसके अंदर भी सूजन ही हो जाती है। बट उससे क्या होता है, आपकी जो कार्टिलेजेस है ना, जो आपकी हड्डियों को जोड़ रही हैं मसल्स के साथ, वो आपकी कार्टिलेजेस भी खराब होने लग जाती हैं, ठीक है। कार्टिलेजेस भी डीजनरेट होने लग जाती हैं। ये आपकी हेरिडिटरी भी होती है, उम्र के साथ साथ भी हो सकती है और आपको किसी बीमारी की वजह से भी हो जाती है। कई बार क्या होता है, अगर ब्लड में इन्फेक्शन हो गया है ना, तो ब्लड इन्फेक्शन से भी ये आपका ऑस्टियोआर्थराइटिस हो जाता है। उसे हम रिएक्टिव आर्थराइटिस का नाम दे देते हैं, ठीक है। उसे हम रिएक्टिव आर्थराइटिस का नाम देते हैं जब बॉडी में किसी रिएक्शन की वजह से आर्थराइटिस जनरेट हो जाए, ठीक है। The most common symptom of arthritis is pain in the affected area after repetitive use. गठिया बाई में तो नॉर्मल आपके अकड़न रहती है, लेकिन ऑस्टियोआर्थराइटिस आप कैसे करोगे? नॉर्मली जब मैं हाथ चला रही हूँ ना अपना, तब मेरे हाथों में दर्द नहीं होगा, लेकिन अगर मैं बहुत देर तक उसे चलाती रहूँ, चलाती रहूँ, चलाती रहूँ, रिपीटेटिव यूज होगा, तब आपके जोड़ों में दर्द होगा, उसे बोला जाता है ऑस्टियोआर्थराइटिस, ठीक है।
तीसरी कैटेगरी है आपकी मेन कैटेगरी गाउट। ये भी एक तरीके का आर्थराइटिस ही बोला गया है। एनीवेज अभी जो आपका क्वेश्चन था वो गाउट से संबंधित ही था। गाउट को भी कह रहे हैं कि ये भी एक तरीके का आर्थराइटिस है, ठीक है। इसमें सडन ना बर्निंग पेन होता है। इसमें क्या होता है, इसमें अचानक से दर्द उठता है और अंदर ऐसा लगता है जैसे पूरा जलन हो रही हो, चींटियां काट रही हो, कोई नोच रहा हो, इतना तगड़ा इस गाउट के अंदर दर्द होता है। पूरा जो आपका जोड़ है वो स्टिफ यानी कि अकड़ जाता है और वहां पे स्वेलिंग होने लग जाती है, ठीक है। यूजुअली अब बिग टो, बिग टो का मतलब क्या है, नॉर्मली अगर आप देखोगे ना तो आपका पैर कुछ इस तरीके का नजर आता है। नॉर्मली आप लोगों के पैर ऐसे होते हैं, ये लिख क्यों नहीं रहा है, ठीक है, ये आपका पैर है। लेकिन गाउट वाले के केस में क्या होता है, अंगूठे में ना यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे इस तरीके से ऐसे सूजन सी हो जाती है और यहाँ पे आपका सारा यूरिक एसिड इकट्ठा हो जाता है। यहाँ क्या होता है, यहाँ पे आपका साइड में गांठ सी दिखेगी जहाँ पे आपका सारा का सारा यूरिक एसिड इकट्ठा हो जाएगा, ठीक है। ये आमतौर पे आदमियों के अंदर ही पाया जाता है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं ये आपका एक हेल्दी जॉइंट है, ये वाला एक आपका हेल्दी जॉइंट है जो कि एनसीईआरटी में फोटो दी हुई है। वैसे देखने पे ये कुछ इस तरीके का दिखाई देता है, लेकिन ऑस्टियोआर्थराइटिस में आप देख सकते हैं ऑस्टियोआर्थराइटिस के अंदर क्या हुआ है, बीच का जो एक फ्लूइड होता है, कहते हैं ना घुटनों में ग्रीस भरी हुई होती है, हालांकि वो ग्रीस नहीं होती है, उसे फ्लूइड बोला जाता है, ठीक है। वो एक तरीके का फ्लूइड भरा हुआ होता है, साइनोवियल फ्लूइड बोलते हो। तो आप देख सकते हो गाउट के अंदर ना बीच का ये फ्लूइड खत्म होने लगता है। अब फ्लूइड खत्म होने से क्या होता है, फ्लूइड खत्म होने की वजह से ये हड्डियां आपस में टकराने लगती हैं और जब ये टकराती हैं तो इनके बीच में घर्षण होती है, फ्रिक्शन होती है। फ्रिक्शन की वजह से आपको यहाँ दर्द होने लगता है। सारा फ्लूइड देख सकते हो आप बीच में से निकल के ना यहाँ साइडों में चला गया है, यहाँ साइड में भर जाता है, तो आपको सूजन, आपको घुटना सूजा हुआ नजर आएगा। तो वो हड्डियों के बीच में से सारा फ्लूइड निकल के साइड में आ गया, कई बार निकालना पड़ जाता है फिर इंजेक्शन से, ठीक है। और ये आपका रूमेटॉइड वाला आर्थराइटिस, इसमें तो भाई बहुत बुरी तरीके से एकदम पूरा सूजन वूजन हो जाती है, ठीक है। ये है आपका, ये देख सकते हो, ये रूमेटाइड वाला तो भयंकर सूजा हुआ रहता है। ये गाउट है। यहाँ हड्डियों के बीच में आप देख सकते हो यूरिक एसिड, यूरिक एसिड के इस तरीके से क्रिस्टल्स इकट्ठे हो जाते हैं। ये देख रहे हो आप, पैर देखो साइड से हल्का सा सूजा हुआ दिखाई दे रहा है, पैर आप लोगों को हल्का सा साइड से सूजा हुआ दिखाई दे रहा होगा, ये आपके गाउट के अंदर होता है।
ठीक है, तो वो तो आर्थराइटिस था, बाकी ऑस्टियोपोरोसिस नाम की भी एक बीमारी होती है, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें हड्डियाँ टूटनी शुरू हो जाती हैं ऑस्टियोपोरोसिस में। बेसिकली बोन की डेंसिटी कम हो जाती है, जब बोन का घनत्व कम हो जाता है ना तब ये होता है, ठीक है। ये तो सारे डिसऑर्डर्स हैं, फिर ये स्केलेटल सिस्टम का है। ये जब बच्चे पेड़ वाले बच्चे स्केलेटल सिस्टम पढ़ेंगे ना तब उन्हें बताया जाता है। ये रिकेट्स है, रिकेट्स के अंदर पैर चेंज हो जाते हैं, लिगामेंट, स्प्रेन, मोच, ये सब तब की बात है, ठीक है। एनीवेज फिलहाल अभी यहाँ पे देखिए तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि आपके आर्थराइटिस के अंदर <laughs> ठीक है वीरू, ठीक है, तो आपके आर्थराइटिस के अंदर क्या होता है, आपके आर्थराइटिस में इस तरीके से ये यूरिक एसिड इकट्ठा हो जाता है। अच्छा, पेड बैच आज से शुरू हो गया है, तीन से पाँच आज इंट्रोडक्शन होगा। अगर आपने अभी तक भी बैच परचेज नहीं किया है तो आप कर सकते हो, ठीक है। आज का बस इंट्रोडक्शन है, आप कल से क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, high level of uric acid in blood characteristic of which of the following diseases. अब बताइए, अगर आपके ब्लड के अंदर यूरिक एसिड का उच्च स्तर हो गया तो बताइए वो किस बीमारी की विशेषता है। अब देखो, आपको मैंने इसीलिए बताया था वो पूरा डिटेल में, क्योंकि यहाँ पे आपको आर्थराइटिस भी दिख रहा है, गाउट भी दिख रहा है, रूमेटिज्म भी है, रूमेटिज्म हार्ट भी है। अब आप बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर क्या होगा? इस बीमारी को कहा जाता है हाइपर यूरिसीमिया। हाइपर यूरिसीमिया कौन सी बीमारी है ये जिसे हाइपर यूरिसीमिया कहोगे? गाउट, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? गाउट। गाउट क्लियर है, वेरी गुड। इसका मतलब आप लोग सही आंसर सभी के बी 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 आंसर आ रहे हैं, इसका मतलब आप बातों को ध्यान से सुन रहे हैं, समझ भी रहे हैं और आपको समझ में भी आ रहा है, which is a good signal, ठीक है। चलिए अगला देखिए, जो लोग मिलावटी सरसों का तेल के साथ पका हुआ खाना खाते हैं, सरसों के तेल में बहुत ज़्यादा मिलावट की जाती है, ठीक है, वो एक टॉक्सिक सब्सटेंस के साथ की जाती है। ये क्वेश्चन मैं आप लोगों को करवा चुकी हूँ कि सरसों के बीज में किस चीज़ की मिलावट की जाती है, जो कि एक जहरीला पदार्थ भी होता है। अगर कोई लगातार मेरे साथ बना हुआ है तो उसने ये क्वेश्चन कर रखा होगा, है ना। तो अगर उसी मिलावटी वाले सरसों के तेल के साथ आप पका हुआ खाना खाते हैं तो वो एक खतरनाक बीमारी कर देता है जिसे ड्रॉप्सी कहते हैं, ठीक है। तो आपसे कहा जा रहा है निम्न में से उसका कौन सा कारण नहीं, सही नहीं हो सकता है, ठीक है। नहीं बताना है कि which one of the following reason may not be the correct, ठीक है। चलिए, तो आपसे बेसिकली वही पूछा गया कि बताइए उसके अंदर किस चीज की एडल्ट्रेशन की जाती है सरसों के तेल में। ये मैं पहले भी करवा चुकी हूँ।
देखिए इसके अंदर होता क्या है, और अगर आपसे कोई पूछे कि ड्रॉप्सी बीमारी होती क्या है, तो ड्रॉप्सी बीमारी में क्या होता है, ड्रॉप्सी बीमारी के अंदर आपके टिश्यूज में ना स्वेलिंग होने लगती है। इसमें क्या होता है, आपके जो ऊतक हैं, आपके जो ऊतक हैं उनमें क्या होगा, आपके ऊतकों के अंदर सूजन होनी शुरू हो जाएगी, जिसकी वजह, और ऐसा होता क्यों है, क्योंकि उनके अंदर क्या होता है, उनके अंदर फ्लूइड भर जाता है, उनके अंदर पानी भर जाता है, ठीक है। पानी भर जाने की वजह से उनमें सूजन आ जाती है और वो मसल्स फिर मूव नहीं कर पाती हैं, ठीक है। चलिए फिलहाल इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर देंगे, फिर कल मैं आप लोगों को इसके साथ डिस्कस करवाऊंगी। पुराने क्लासेस के अंदर ये मैं डिटेल में डिस्कस फोटो दिखा के भी करवा चुकी हूँ, ठीक है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन बताइए। It begins as a single cell, ये जिस भी बीमारी की बात की जा रही है वो एक कोशिका से शुरू होती है, and grows into merciless disease, और फिर उसके बाद क्या होता है, वो एक बहुत ही निर्दयी बीमारी में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है, जिसके अंदर ऐसा माना गया है कि कई सारी मिलियंस ऑफ लाइफ, अरबों ऑफ, अरबों लाखों लोगों की जान इसने ले ली है। But scientist are steadily unlocking its mysterious and fight against it. और इस समय इस बीमारी के लिए बहुत सारे वैज्ञानिक इसके लिए लड़ भी रहे हैं, इसके पीछे खोज करने के लिए भी लगे हुए हैं। May now have reached a dramatic turning point. अब उसी खोज में एक बहुत ही तगड़ा टर्निंग पॉइंट आ चुका है। नई डिस्कवरीज में बहुत सारी हमने बेटर थेरेपीज निकाल ली हैं और उम्मीद है कि अब हम इस लड़ाई में जीत सकते हैं। बताइए ये कोटेशन किस बीमारी के लिए यूज किया जा रहा है? ये आपके आई ए एस प्री 1995 का क्वेश्चन है। बताइए यहाँ किस बीमारी के बारे में बात की जा रही है कि यह एकल कोशिका के रूप में शुरू होता है, ठीक है। Very good, most of the लोगों ने बिल्कुल सही दिया। एड्स कौन कह रहा है एक सेल से शुरू होता है? बिग नो, कैंसर। कैंसर, देखिए कैंसर के अंदर पता है क्या होता है, कैंसर क्या होता है नॉर्मली ना आपके सेल्स के पास, कैंसर के अंदर देखिए क्या बताया जाता है, नॉर्मली मान लीजिए ये आपके बॉडी का एक सेल है, आपकी हर सेल के पास एक प्रॉपर्टी होती है जिसे बोला जाता है contact inhibition. Contact inhibition, contact inhibition का मतलब क्या हो गया, कॉन्टैक्ट का तो मतलब हो गया संपर्क, ठीक है। और इनहिबिशन का मतलब क्या होता है? इनहिबिशन का मतलब होता है रुक जाना, ठीक है। तो यानी कि किसी भी एरिया के अंदर, किसी भी एरिया के अंदर आपकी जो सेल्स हैं वो तब तक डिवाइड करती रहती हैं, वो तब तक डिवाइड करती रहती हैं जब तक कि ये सारी आपस में एक दूसरे के संपर्क में ना आ जाएं। अब जैसे ही ये सारी सेल्स डिवाइड हो होके एक दूसरे के संपर्क में आती हैं, तो संपर्क में आते ही इनके अंदर का ये डिवीजन क्या हो जाता है, ये डिवीजन इनके बीच का ये कोशिका विभाजन बंद हो जाता है, ठीक है, ये कोशिका विभाजन बंद हो जाता है। अब कभी-कभी क्या होता है, कभी-कभी कुछ सेल्स के अंदर उनकी ये प्रॉपर्टी खत्म हो जाती है, उनके अंदर ये जो कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी है, उनके अंदर ये कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी खत्म हो जाती है। और उस टाइम पे क्या होता है, उस टाइम पे आपके ये सेल्स डिवाइड होते रहते हैं, होते रहते हैं, सब एक दूसरे के संपर्क में आ जाते हैं, लेकिन उसके बाद भी, लेकिन उसके बाद भी ये सेल वहाँ पे डिवाइड होते ही रहते हैं। और जब उसके बाद भी ये सेल वहाँ पे डिवाइड होते रहते हैं, तो मानिए यहाँ पे अगर सेल एक दूसरे के संपर्क में आने के बाद भी डिवाइड होते जा रहे, होते जा रहे, होते जा रहे, तो यहाँ पे आपको उठता हुआ एक गोल सा स्ट्रक्चर दिखाई देगा, यानी कि यहाँ पे बन जाता है आपका ट्यूमर। यहाँ क्या बन जाता है आपका ट्यूमर। तो कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी खत्म होने के बाद सबसे पहली चीज जो आपको दिखाई देगी वो होगा ट्यूमर, ठीक है। फिर ट्यूमर के अंदर क्या होता है, ट्यूमर के अंदर आपकी एक प्रॉपर्टी आ जाती है जिसकी वजह से ये ट्यूमर ब्रेक होने लगता है, ये and reaches to different areas. अब ये क्या होता है, इसके अंदर क्या हो रही है, इसके अंदर ट्यूमर के अंदर अनकंट्रोल्ड डिवीजन, ट्यूमर के अंदर क्या हो रहा है, ट्यूमर के अंदर हो रही है अनकंट्रोल्ड डिवीजन ऑफ सेल, यानी कि कोशिकाओं का विभाजन हमारे नियंत्रण से बाहर जा चुका है। अब जहां भी ये ट्यूमर टूट टूट के पहुंचेगा आपके शरीर में, वहीं पे डिवाइड होता रहेगा, वहीं पे डिवाइड होता रहेगा, और उस पूरे ऑर्गन के अंदर आप देखोगे ये वाले सेल पूरे फैल जाएंगे और तभी आपका वो ट्यूमर रूप ले लेगा किसका, तब आपका वो ट्यूमर रूप ले लेगा किसका, कैंसर का। वो किसका रूप ले लेगा, वो ले लेगा कैंसर का। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बस एक ये सेल था, एक ये सेल था जिसने अपनी कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी छोड़ दी थी, अनकंट्रोल्ड तरीके से डिवाइड हो के ट्यूमर बनाया था, ट्यूमर टूट के पूरे ऑर्गन में फैल गया था, पूरे शरीर में वो सेल फैल गया, और उसी को क्या कहा जाता है, इन्हीं सेल्स को कहा जाता है। तो यही क्या हो गया, ये हो गया आपका कैंसर का इसने रूप ले लिया। तो वही आप लोगों से यहाँ स्टेटमेंट में कहा गया था कि एक ऐसी बीमारी है जो कि क्या है, एक ऐसी बीमारी है जो एक सिंगल सेल से शुरू होती है और लेकिन बाद में क्या होती है, मर्सीलेस हो जाती है, यानी कि एक निर्दयी बीमारी कैंसर का रूप ले लेती है। चलिए अगला बताइए। Anthophobia is a fear of following. Anthophobia के अंदर जैसे हाइड्रोफोबिया होता है उसमें पानी का डर होता है, ऐसी एंथोफोबिया में किस चीज का डर होता है? एंथो, एंथोलॉजी भी सुना होगा, अगर किसी को एंथोलॉजी का पता होगा तो वो एंथोफोबिया भी बता देगा। अगर एंथोलॉजी पता होगा तो, क्योंकि फोबिया का मतलब होता है डर, फोबिया का मतलब क्या होता है? डर, यानी कि फियर। एंथो का मतलब क्या होता है बताइए? वेरी गुड, किसने सबसे पहले आंसर दिया है? संजय ने। सारिका ने सबसे पहले आंसर दिया है, फिर संजय ने दिया है। एंथो का मतलब होता है फ्लावर, तो एंथोफोबिया के अंदर हमें किसका डर, किससे डर लगता है? एंथोफोबिया के अंदर हमें, अ, उससे, फूलों से डर लगता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। The disease hysteria generally occur in which group? Hysteria नाम की जो बीमारी है वो आमतौर पे कौन से, किस समूह में देखा गया है? मैरिड वुमेन में, यानी कि, अ, जो शादीशुदा विवाहित महिलाएँ होती हैं, बूढ़ी महिलाएँ, युवा महिलाएँ, या फिर जवान आदमी औरत, सब में होता है। बताइए जल्दी से। ये एक जेनिटल बीमारी है। जेनिटल मतलब सेक्स ऑर्गन के, आपके प्रजनन अंग की बीमारी है हिस्टीरिया। मैं लाइक एंड शेयर करके ही एंट्री करती हूँ। Thank you so much Noor. Class को आप लोग भी एक बार शेयर कर दीजिए। देखिए ज़्यादा से ज़्यादा क्लास को शेयर करिए, क्योंकि हमें तभी पता लगता है कि हम कितना अच्छा पढ़ा रहे हैं जब हम अपनी ऑडियंस को बढ़ता हुआ देखते हैं, है ना। चलिए, तो ये जो आप लोगों की बीमारी है ये किसके अंदर देखी गई है? ये जेनिटल की एक बीमारी है, यानी कि सेक्स ऑर्गन की एक बीमारी है जो कि यंग वुमेन के अंदर देखी जाती है, ठीक है, युवा महिलाओं के अंदर जब वो तेरह चौदह साल से अधिक उम्र की हो जाती हैं। Silicosis is a disease of, अगला बताइए, सिलिकोसिस नाम की बीमारी, ये लंग डिसऑर्डर है सिलिकोसिस, ठीक है। जब सिलिका के क्वेश्चन क्या पूछा, हम्म, सब कुछ तो मैंने बता दिया। जब आप क्या करते हैं, जब आप सिलिका को इनहेल कर लेते हैं, जब आप सिलिका को इनहेल करते हैं तब ये सिलिकोसिस नाम की बीमारी होती है। और इनहेल करने के बाद वो सिलिका के सारे पार्टिकल्स कहाँ पे इकट्ठे हो जाते हैं? आपके लंग्स में इकट्ठे हो जाते हैं। मैम हम सिलिका इनहेल करेंगे ही क्यों? आप सिलिका तब इनहेल करेंगे जब आप सीमेंट फैक्ट्री के अंदर काम करेंगे।
क्योंकि आप जानते हैं जो आपका सीमेंट है वो किसका बना हुआ होता है, वो बना हुआ होता है आपके सिलिका का, वो बना हुआ होता है आपके एल्यूमिना का, वो बना हुआ होता है आपके आयरन ऑक्साइड का, उसमें होता है आपका कैल्शियम ऑक्साइड, और साथ ही साथ डाला जाता है क्या, जिप्सम। ये सारी चीज़ें डाल के आप क्या बना सकते हो, आप सीमेंट बना सकते हो, जिसके बारे में हमें किसने बताया था, जोसेफ एस्पिडिन ने बताया था। तो अगर पूछा जाए कि सीमेंट की खोज किसने की थी, तो सीमेंट की खोज जोसेफ एस्पिडिन नाम के वैज्ञानिक ने की थी, जिसने बताया था कि सीमेंट बनाने के लिए, सीमेंट बनाने के लिए आपको ये सारी चीज़ें चाहिए होती हैं। ठीक है, जिप्सम के बिना भी सीमेंट बन जाएगा, जिप्सम के बिना भी सीमेंट बन जाएगा। जिप्सम को तो ऐसा मानिए कि ये एक इम्प्योरिटी है, लेकिन इसे ऐड क्यों किया जाता है, ताकि आप इसके सेटिंग, इसके सेटल होने के टाइम को थोड़ा सा डिले कर सको। ये क्यों ऐड किया जाता है, added to delay setting time of cement. Setting time of cement का मतलब क्या है कि मान लो आपने सीमेंट बनाया, उसके अंदर पानी मिलाया, अब ऐसा भी ना हो कि आप अभी सीमेंट घोल ही रहे थे कि वो जम भी गया, थोड़ा सा इतना टाइम उसको मिलना चाहिए कि आप उसको दीवार पे लगा सके। तो वो दीवार पे लगाने का जो हमें टाइम मिल पाता है वो किसकी वजह से संभव हो पाया है, जिप्सम की वजह से। जिप्सम क्या होता है, C S O four dot two H two O, calcium sulphate होता है जिप्सम। ठीक है, चलिए, तो सीमेंट में काम करने वाले लोगों को सिलिका के साथ डील करना पड़ता है, तो उसी सिलिका की वजह से, उसी सिलिका की वजह से लंग्स में जाके वो फेफड़ों में अटक जाता है, जिसे हम सिलिकोसिस कह देते हैं। फोटो देखने पे बिल्कुल काले काले से वो फेफड़े दिखने लगते हैं, बिल्कुल काले काले से वो फेफड़े दिखते हैं। चलो टाइम वेस्ट होगा, अभी पहले आगे के क्वेश्चंस करते हैं, फोटो तो आप लोग भी देख लोगे। हम्म। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। The malfunctioning of thyroid gland is due to the deficiency of. आपके थायराइड ग्लैंड में क्या है, हुआ है, आपका जो थायराइड ग्लैंड है वो क्या हो चुका है, उसके अंदर स्वेलिंग हो चुकी है, और जब इसी थायराइड ग्लैंड के अंदर स्वेलिंग हो जाती है तो उसे गोइटर कहा जाता है, घेंगा रोग।
उसे घेंगा कह देते हैं। जैसे मान लीजिए ये किसी की शक्ल है तो इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो उसका गला पूरा इस तरीके से सूज जाएगा। उसका गला क्या होता है, पूरा इस तरीके से सूज जाता है, उसके पूरे ये थायराइड ग्लैंड जो है वो गले के अंदर सूज जाते हैं। वो किसकी कमी से होता है? वेरी गुड, वो किसकी कमी से होता है? वो होता है आपके आयोडीन की कमी से। वो किसकी वजह से होता है? वो होता है आपके आयोडीन की कमी से, ठीक है। आयोडीन आपको मिलता कहाँ है? आयोडीन आपके नमक के अंदर प्रचुर मात्रा में मौजूद होता है और नेचुरली इसे कौन बनाता है तो आप बता दीजिएगा, iodine can be obtained from, iodine आप किससे ले सकते हो? रेड एल्गे, लाल रंग के शैवाल मौजूद होते हैं। कहाँ? समुद्र के अंदर। समुद्र के अंदर क्या मौजूद होते हैं? आपके लाल रंग के शैवाल मौजूद होते हैं, जिन्हें रोडोफाइसी भी बोला जाता है, रोडोफाइसी, ठीक है। तो समुद्र के नीचे लाल रंग के शैवाल मौजूद होते हैं, वो प्रचुर मात्रा में आपका आयोडीन बनाते हैं, ठीक है। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि रेड एल्गे क्या बनाते हैं या आयोडीन कौन बनाता है, तो आप बता देंगे आयोडीन रेड एल्गे बनाता है। रेड एल्गे अगर ऑप्शन में नहीं दिखेगा तो रोडोफाइसी बता दीजिएगा, और कहाँ होता है ये? समुद्र के नीचे होता है, ठीक है। अगला देखिए, मैच करने के लिए बोल रहा है आप लोगों से, मैच द फॉलोइंग। <laughs> आप लोगों से मैच करने के लिए यहाँ पे कहा जा रहा है, फटाफट से मैच करेंगे, जल्दी से देखिएगा। अनीमिया किसकी कमी की वजह से होता है? अनीमिया नाम की बीमारी होती है आपके आयरन की कमी की वजह से, ठीक है। गोइटर होता है आपके आयोडीन की कमी की वजह से। नाइट ब्लाइंडनेस होती है, रतौंधी होती है आपकी विटामिन ए की कमी से, और बेरी बेरी नाम की बीमारी होती है आपके विटामिन बी की कमी से, ठीक है। चलिए मैम, पीजीटी केमिस्ट्री का क्लास कब चालू होगी? पीजीटी केमिस्ट्री की क्लास तो चल रही है, यूट्यूब पे चल रही है कुमार वंदना भारती पीजीटी केमिस्ट्री की क्लास, मैं नहीं ले रही हूँ, दूसरे सर ले रहे हैं, बट पीजीटी केमिस्ट्री चल रहा है, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट डिजीजेज हैं जो आपके एग्जाम में बार बार पूछ ली जाती हैं, जैसे विटामिन ए। विटामिन ए को कहा जाता है रेटिनॉल, ठीक है। विटामिन ए की कमी से आप लोगों को दो बीमारियां याद रखनी है, एक तो होती है आपकी नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक है, दूसरी आपको याद रखनी है जीरोप्थैल्मिया, ठीक है। फिर याद रखिएगा आप विटामिन बी वन जिसे कहा जाता है थाइमीन, थाइमीन की कमी से होती है आपकी कौन सी बीमारी? बेरी बेरी नाम की बीमारी, बेरी बेरी, ठीक है। फिर आ जाता है आपका विटामिन बी थ्री, ठीक है। फिर आ जाता है आपका क्या? विटामिन बी थ्री नियासिन, इसकी कमी से होती है पेलिग्रा नाम की बीमारी, पेलिग्रा, ठीक है। फिर याद रखिएगा विटामिन बी नाइन जिसे कहा जाता है फॉलिक एसिड, इसकी कमी से होता है एनीमिया। फिर याद रखिएगा विटामिन सी जिसे कहते हैं एस्कॉर्बिक एसिड, इसकी कमी से होती है स्कर्वी नाम की बीमारी। फिर याद रखिएगा विटामिन डी जिसे कहा जाता है कैल्सीफेरॉल, इसकी कमी से भी दो बीमारियां होती हैं, रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया, ठीक है। विटामिन ई की वजह से इनफर्टिलिटी होती है, छोड़ दो। विटामिन के फाइलोक्विनोन, ठीक है, कई लोग इसे हीमोफीलिया कह देते हैं, पर हीमोफीलिया जो है वो एक जेनेटिक बीमारी है, ठीक है। आप ये कह सकते हो inability, inability to clot blood, खून का थक्का नहीं जमा पाते हैं जब विटामिन के की कमी हो जाती है, ठीक है। तो ये कुछ कॉमन आपके डेफिशिएंसी डिजीजेज हैं जो आपको एग्जाम के लिए याद करके रखनी है, ठीक है, जो आपको एग्जाम के लिए याद करके रखनी है। मैम ऐप पर, अ, अ, केमिस्ट्री कब चालू होगी? उस पर डेट लिखी हुई होगी आपके बैच पे, जब आपने बैच परचेज किया होगा तो उससे स्टडी प्लान में देखिए वहाँ डेट लिखी हुई होगी, ठीक है। चलिए अगला देखिए, निम्नलिखित का मिलान कीजिए और सही उत्तर दीजिए। तो मिलान में वही हो गया, एनीमिया में किसकी कमी हो जाती है? अनीमिया में, अ, आयरन की कमी होगी, घेंगा में आयोडीन की कमी होगी, रतौंधी में विटामिन नहीं, रतौंधी में विटामिन ए कहाँ है? रतौंधी में विटामिन ए, बेरी बेरी में विटामिन बी की कमी, ठीक है। Noor Jahan, vitamin A retinol night blindness, अच्छा तुमने साथ साथ सारा लिख लिया। मैम मैंने महापैक लिया है बट मुझे आयाची बैच नहीं मिल रहा है। ज्ञान स्टडी 99 महापैक में आयाची बैच है। गीतांजलि मैम मेरा जूलॉजी ऑनर्स है तो मुझे नाइन टेंथ में फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पढ़ना होगा कि जूलॉजी? नाइन टेंथ के लिए आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायो सब पढ़ना होगा। गीतांजलि आपको सब पढ़ना होगा। अरे किस चीज़ का गिफ्ट मांग रहे हो वीरू? किस चीज़ का गिफ्ट, किस बारे में बात हो रही है?
चलिए अगला बताइए, डेफिशिएंसी ऑफ आयोडीन कॉजेज, ये तो हम कर ही चुके हैं। आयोडीन की कमी से कौन सी बीमारी हो जाती है? घेंघा रोग हो जाता है, जिसमें आपका गला पूरा फूल जाता है, सूज जाता है, ठीक है। अगला बताइए, shortage of which element causes goitre. ये यूपीएससी प्री 2007 का क्वेश्चन है, अभी हमने कर लिया। गोइटर के तो हमने कई क्वेश्चन कर लिए, ठीक है। तो आयोडीन किन पेशेंट्स को दिया जाता है? आयोडीन का इंजेक्शन आप किन पेशेंट्स के अंदर लगाएंगे? ये भी देखिए यूपीपीसीएस मेंस का ही क्वेश्चन है। गोइटर की कमी, अरे गोइटर जिसको होगा घेंघा के रोग वाले इंसान को आयोडीन के इंजेक्शन लगाए जाते हैं, ठीक है। चलिए अब आया आपका असली question, use of polished rice in human diet causes following diseases. आजकल पॉलिश वाले चावल बहुत आते हैं, बिल्कुल चमकते हुए। पॉलिश्ड और अनपॉलिश्ड दो तरीके के चावल आते हैं। मार्केट से अगर आप लोग खरीदते हैं तो हमेशा अनपॉलिश्ड राइस लीजिए, क्योंकि पॉलिश किए हुए चावलों से आपको बीमारी हो सकती है। पहले आप कमेंट करके बताइए कौन सी बीमारी होती है। मैम नाइन टेंथ साइंस में कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ने हैं? नाइन टेंथ साइंस के अंदर बेरी बेरी की कमी, वेरी गुड। पॉलिश्ड राइस का मतलब ऐसा नहीं है किसी चीज़ की पॉलिश की जा रही है, बल्कि उसमें क्या होता है, उसके ऊपर का पूरा वो धान जो होता है, धान में से उसके ऊपर का पूरा हस्क भी हटा देते हैं, ब्राउन ब्राउन सी कवर होती है आउटर मोस्ट लेयर, उसका ब्रान भी हटा दिया जाता है, अंदर से एंडोस्पर्म भी हटा दिया जाता है। बेसिकली कलर वाली ना सारी चीज़ निकाल दी जाती है, बस स्टार्च स्टार्च छोड़ देते हैं। और ऐसे में क्या होता है, आपके अंदर न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है, स्पेशली बी वन की कमी हो जाती है। जब ब्रिटिश इंडिया के टाइम पे तो बहुत बड़ा एपिडेमिक आया था इसी की वजह से। बाद में धीरे धीरे लोगों ने ब्राउन राइस खाना शुरू किया और चीज़ें थोड़ी सी कंट्रोल में आई हैं, ठीक है। सब्जेक्ट की अगर आप लोग बात करते हैं तो मैं बार बार बताती हूँ, देखिए इस पेपर के अंदर अगर आप बात करोगे ना तो आपके दो पेपर होने वाले हैं, पेपर वन और पेपर टू। पेड बैचेस में आपको दोनों की तैयारी करवाई जाएगी, ठीक है, दोनों की तैयारी करवाई जा रही है। पेपर वन के अंदर इसका जो पार्ट ए है उसके अंदर कंपलसरी है आपका हिंदी ही होगा। पार्ट बी के अंदर वो सब्जेक्ट होगा, वो लैंग्वेज होगी जो आप चूज करोगे, ठीक है। ज़्यादातर बच्चे इंग्लिश चूज करते हैं, ठीक है। उसके बाद जो आपका पेपर टू है इसमें अस्सी नंबर की तो आपकी साइंस आएगी और चालीस नंबर की आएगी आपकी जनरल स्टडीज।
ठीक है। और इस जनरल स्टडीज के अंदर फिर आपकी पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पिछले पेपर में कुछ क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग के भी देखे गए, ये सब आप लोगों को पढ़ना है। तो ये सारे सब्जेक्ट तो पढ़ने हैं आपको 40 नंबर के हिसाब से, साइंस आपको पढ़नी है 80 नंबर के हिसाब से, ठीक है। रितेश 6 टू 8 की क्लास आज से शुरू हो गई है, शाम को 3 से 6, 3 से 5 बायोकेमिस्ट्री चलेगी और, अ, 5 से 6 फिजिक्स चलेगी। तीन, छः, छठी से आठवीं में एक साथ चला रहे हैं, ठीक है। चलिए अगला देखिए, यूज ऑफ, तो पॉलिश राइस के अंदर किसकी कमी हो जाती है? पॉलिश राइस अगर आप लोग लेते हैं तो आपको क्या हो जाता है, विटामिन बी वन की कमी हो जाती है, जिसे बेरी बेरी कहा जाता है। फिर से देखिए यूपीपीसीएस 2010 में ये क्वेश्चन फिर पूछा गया, तो ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा कि अगर आप लोग पॉलिश्ड राइस खाते हैं तो उससे बेरी बेरी नाम की बीमारी हो जाती है, ठीक है। अलवीरा हैदर, कभी भी फॉर्म कभी भी आ सकता है अब तो, ठीक है, नवंबर लग जाने दीजिए, फॉर्म किसी भी दिन आ जाएगा, ठीक है। नए साल पे आप लोग टीचर बन जाएंगे, नए साल पे आप लोग टीचर भी बन चुके होंगे, क्योंकि अभी पिछला वाला शिक्षक भर्ती हम देखें तो 7वें महीने में उन्होंने नोटिफिकेशन निकाला, 10वें महीने तक सारा फाइनल भी कर दिया। तो लोकसभा के इलेक्शन की वजह से सब चटमंगनी पट ब्याह हो रहा है, <laughs> ठीक है। चलिए मैम, क्या नाइन टेंथ के लिए फिजिक्स वाले एलिजिबल हैं? हाँ, अगर आपने सीटेट क्वालिफाई किया है या स्टेट क्वालिफाई किया है तो। A man who does not know when to stop eating is suffering from, एक आदमी है जो खाता ही रहता है, एक आदमी है जो खाता ही रहता है, खाता ही रहता है, उसे पता ही नहीं है कि रुकना कब है। बताइए उसे कौन सी बीमारी है? एक आदमी है जो खाता ही रहता है, उसे कौन सी बीमारी है? बहुत ज़्यादा खाते रहते हैं वो। <coughs> बताइए। हाँ, आप तो सब ट्रेनिंग में चले गए। करेक्ट आंसर क्या होगा? बुलीमिया नर्वोसा कहा जाता है उसे, बुलीमिया नर्वोसा होता है। पहले तो बहुत ज़्यादा खाते हैं और फिर उस खाने को, उस खाने में से एक्स्ट्रा कैलोरीज रिमूव करने के पीछे पड़े रहते हैं, फिर बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज भी करते हैं, मतलब पता नहीं क्या ही करते रहते हैं, खाएंगे एक्सरसाइज, खाएंगे एक्सरसाइज, अपने आप को एक्सेसिव, अ, पागल बनाते रहते हैं। ब्लू बेबी कई बार आता है ये ब्लू बेबी से क्वेश्चन। बताइए ब्लू बेबी क्या है? ये ब्लू बेबी, ब्लू बेबी किसकी वजह से होता है?
ब्लू बेबी रोग किसकी वजह से होता है? ब्लू बेबी सिंड्रोम, यस, किसकी वजह से होता है? देखिए नाइट्रेट्स की वजह से होता है। क्या होता है, अगर ये नाइट्रेट की मात्रा पानी के अंदर बढ़ जाती है, अगर कोई ऐसा क्षेत्र है जहाँ पे वाटर पॉल्यूशन है, कौन सा पॉल्यूशन है? जहाँ पे वाटर पॉल्यूशन है, ठीक है, तो बेसिकली अगर देखा जाए तो ये किसकी वजह से होता है? ये जल प्रदूषण की वजह से होता है। किसकी वजह से होता है? जल प्रदूषण की वजह से होता है। अब देखिएगा, थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि जब वाटर पॉल्यूशन हो जाता है, जब आप जल किसी क्षेत्र का अगर जल जो है वो प्रदूषित है तो क्या होगा, उसके वहाँ के high, high nitrate content in water, तो वहाँ के पानी में क्या होता है, वहाँ के पानी के अंदर नाइट्रेट का स्तर बढ़ जाता है, नाइट्रेट का स्तर बढ़ जाता है वहाँ के पानी में, ठीक है, जल में नाइट्रेट का स्तर बढ़ जाता है। अब जब इस पानी को बच्चा पिएगा, ठीक है, इस पानी को स्पेशली जब छोटा बच्चा पीता है, इन्फेंट ड्रिंक, अब जब इस पानी को छोटा सा वो शिशु पिएगा तो उस शिशु के अंदर क्या होगा, उस शिशु के अंदर क्या होगा, जितना भी उसका ऑक्सी हीमोग्लोबिन था, जितना भी उसका हीमोग्लोबिन था वो सारा हीमोग्लोबिन इस नाइट्रेट के साथ रिएक्ट करेगा और जब उसका ये ऑक्सी हीमोग्लोबिन, हीमो, उसका जो ये ऑक्सी हीमोग्लोबिन है, जब वो इस नाइट्रेट के साथ रिएक्ट करेगा तो इस नाइट्रेट के साथ रिएक्ट करने के बाद उसका वो ऑक्सी हीमोग्लोबिन कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, मिथीमोग्लोबिन में। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, उसे कहा जाता है मिथीमोग्लोबिन। ठीक है, क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है मिथीमो, मिथीमोग्लोबिन। अब मिथीमोग्लोबिन बनते ही, मिथीमोग्लोबिन बनते ही क्या होगा, उसका जो हीमोग्लोबिन है वो ऑक्सीजन के साथ बाइंड नहीं कर पाएगा। ऑक्सी हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ बाइंड करता है, मिथीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ बाइंड नहीं करेगा। तो ये जब मिथीमोग्लोबिन बन जाएगा तो इस मिथीमोग्लोबिन की वजह से क्या होगा, it does not bind with oxygen.
ये क्या करेगा? ये ऑक्सीजन के साथ नहीं जुड़ेगा। और जब ये ऑक्सीजन के साथ नहीं जुड़ेगा तो क्या होगा? जब ऑक्सीजन के साथ ये नहीं जुड़ेगा तो उसकी सारी मसल्स में क्या होगा? उसकी सारी मांसपेशियों के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। क्या होगा? उसकी सारी मांसपेशियों में, उसकी सारी मांसपेशी में ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। उसकी सारी मांसपेशियों में ऑक्सीजन की कमी हो गई। अब ऑक्सीजन की कमी होते ही धीरे धीरे उसका रंग क्या होगा? धीरे धीरे उसका रंग नीला पड़ने लगेगा। उसका रंग कैसा होगा? नीला पड़ जाएगा। और उसी को क्या कहा जाता है? उसी को कहा जाता है आपका ब्लू बेबी सिंड्रोम। और जब शरीर में ऑक्सीजन ही नहीं होगा तो शरीर काम भी नहीं कर पाएगा। उसका पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम, उसका पूरा का पूरा डाइजेस्टिव एंड स्पेशली रेस्पिरेटरी, सबसे पहले यहीं पे अटैक होता है। पूरा डाइजेस्टिव और रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या हो जाता है? फेल हो जाता है। पूरा डाइजेस्टिव और रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या होता है? पूरा रेस्पिरेटरी और डाइजेस्टिव सिस्टम फेल हो जाता है। इसी को कहा जाता है आपका ब्लू बेबी सिंड्रोम। इसको हम क्या कहते हैं? ब्लू बेबी सिंड्रोम। ठीक है, तो क्या कहा गया? कहा गया जब पानी में प्रदूषण होता है तो पानी में नाइट्रेट का स्तर बढ़ जाता है। नाइट्रेट का अमाउंट बढ़ते ही जब वो नाइट्रेट वाला पानी बच्चा पीता है तो उसके शरीर में भी नाइट्रेट पहुँच जाता है। अब वो नाइट्रेट जब उसके ऑक्सी हीमोग्लोबिन के साथ रिएक्ट करता है तो उसके बॉडी में बनते हैं मिथीमोग्लोबिन। ये मिथीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ बाइंड नहीं कर सकते। अब आपके पास एक ऐसा हीमोग्लोबिन है जो ऑक्सीजन से जुड़ ही नहीं रहा। धीरे धीरे आपके मांसपेशियों में ऑक्सीजन की कमी होने लगेगी और ऑक्सीजन की कमी से रंग नीला पड़ना चालू हो जाएगा, जिसे हम कहते हैं ब्लू बेबी सिंड्रोम। और आपको कुछ शुरुआती लक्षण दिखाई देंगे कि उसका पूरा का पूरा रेस्पिरेटरी और डाइजेस्टिव सिस्टम फेल हो जाएगा और हो सकता है ये फेटल भी हो जाए। क्लियर हो गया? क्या सभी लोगों को क्लियर है? क्या सभी लोगों को क्लियर है? ठीक है नुसरत, मैंने कल भी बताया था, Shalini Ma'am अड्डा 24/7 आपको सर्च करना है, Shalini Ma'am अड्डा 24/7। आपको यूट्यूब पे ढूंढना हो, कहीं भी ढूंढना हो आप। मैम आपसे एक हेल्प चाहिए थी, मैंने आज आपकी एक क्लास में मेरी दी को ऐड किया है as a teacher and motivator. आप फातिमा मेरी सिस को मोटिवेट कर दीजिए, she need it, I want she qualify. <laughs> चलिए मैं ज़रूर करूँगी बट अगली क्लास में, ठीक है। आज की क्लास को तो हम यहीं पे एंड करेंगे।
अगली क्लास में कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। डेली ये क्लास आप लोगों की, देखिए अभी 10 मिनट बाद ही, छोटा सा ये मेरा 10 मिनट का ब्रेक है, क्योंकि 1 बजे मैं फिर से क्लास चालू करूंगी, ठीक है। 1 बजे आप लोगों की केमिस्ट्री होगी, तो 1 बजे केमिस्ट्री के लिए आप लोगों को फिर दोबारा से जुड़ना है, ठीक है। केमिस्ट्री के लिए आप लोग मेरे साथ जुड़ सकते हैं वापस से इसी यूट्यूब पे, Bihar Adda247 के यूट्यूब चैनल पे। आप लोग चाहें तो मैं आप लोगों के साथ इसका लिंक, अ, शेयर कर देती हूँ जो नेक्स्ट क्लास होगी, ठीक है। ठीक है, आप लोगों के साथ मैंने लिंक शेयर कर दिया है अगली क्लास को, ठीक है। अगली क्लास भी आप लोग इसकी ज्वाइन कर सकते हो सेम इसी लिंक पे, ठीक है, सेम इसी लिंक पे। फिलहाल के लिए इतना ही, अगली क्लास में कंटिन्यू करेंगे। Good luck everyone, stay fit, stay healthy. कल भी हम लोग डिजीजेस के बारे में ही बात करेंगे। तो ब्लू बेबी सिंड्रोम के क्वेश्चंस आज यहीं खत्म कर लो, जब भी आएगा आ, बेबी के अंदर क्या एक्सेस होना चाहिए। चलिए हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे कल क्वेश्चन नंबर 18 से, ठीक है। ब्लू बेबी सिंड्रोम के क्वेश्चन है, देखो मिथेमोग्लोबिन के बारे में भी पूछा गया है, तो हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे। अब ये ज़्यादा पुराना क्वेश्चन नहीं है, 2021 के ही क्वेश्चन हैं ये, ठीक है, 2021 के क्वेश्चन हैं। तो कल कंटिन्यू करेंगे, तब तक के लिए good luck everyone, stay fit, stay healthy, take care.